नमस्कार, Final Trade में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। तो थोड़ी देर में हम आपके सामने सारे वो आंकड़े रखने वाले हैं जो आज इस सीरीज की शुरुआत में आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी हो जाए। साथ ही साथ वो सब आंकड़े भी होंगे जो आज इस हफ्ते के आखिरी दिन में भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाए, क्योंकि अगर आपका सभी भी पोजीशंस हैं, आप सीरीज टू सीरीज काम नहीं करते बल्कि आप वीक टू वीक काम करते हैं, तो आज आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। तो सारे के सारी चीज़ें हम आपके सामने रखेंगे, सिलसिलेवार तरीके से रखेंगे। लेकिन इस बीच पहले जरा पांच बड़ी बातों के जरिए ये जान लेते हैं कि आज दिन भर बाजार में हुआ क्या। सबसे पहली बात, अप्रैल सीरीज की जब शुरुआत हुई, दमदार शुरुआत हुई। सुबह थोड़ा ठंडा था बाजार, लेकिन दोपहर होते होते इसने भी गति पकड़ ली और 11,600 को पार किया। हालांकि उसके बाद जैसे ही 11,600 पार किया, हल्की सी मुनाफा वसूली भी आई। वो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज के सेशन के हिसाब से ये 15 पॉइंट की इंपॉर्टेंस है। वैसे तो 50 पॉइंट 100 पॉइंट भी मार्केट आजकल नहीं देख रहा, लेकिन फिर भी एक दायरे में आज हो गया, 11,600 एक बार पार किया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आज Nifty Bank में मुनाफा वसूली देखने को मिली। कई दिनों की ताबड़तोड़ तूफानी तेजी के बाद आज बैंक Nifty थोड़ा ठंडा है। 134 पॉइंट की गिरावट ये दर्शा रही है कि बैंकिंग stocks में रुझान उतना पॉजिटिव नहीं रहा। हाँ, फिर भी कुछ निजी बैंक में अभी भी खरीदारी है। आईसीआईसीआई बैंक एक हो सकता है, 397 का लो बनाने के बाद अभी 403 है, तो ये शेयर थोड़ा मोमेंटम में रखता हुआ दिख रहा है। मेटल्स, फार्मा सेक्टोरियल जो चर्निंग हो रही है वो मेटल्स के हक में गई। आज सुबह सुबह जब संदीप हमको ये बता रहे थे कि ग्लोबल markets का बेनिफिट मिलता है क्योंकि ट्रेड वॉर को लेकर चिंताएं आशंकाएं कम हो रही हैं, उसका फायदा मेटल्स ने आज भरपूर उठाया। ज़्यादातर स्टील वाली कंपनियां तेज हुई हैं। इसके अलावा मार्च बिक्री आंकड़ों से पहले आज ऑटो shares भी रफ्तार में हैं। ऑटो के दोनों कंपनी, टू व्हीलर वाली कंपनियां, फोर व्हीलर वाली कंपनियां और उसको सपोर्ट करने वाली एंसिलरीज, वो भी आज तेज हैं। तो ऑटो के अंदर आप ये कह सकते हैं कि आज चौतरफा खरीदारी जैसा stocks बनते हुए दिख रहे हैं, आपको shares दिख रहे होंगे। और पांचवी बात, रुपए में करीब 15 पैसे की वापस से मजबूती आई है। आज फिर से उनहत्तर रुपये बीस पैसे के हम करीब कामकाज कर रहे हैं। ये एक अच्छी चीज़ है, तो ये एक बेहतर चीज़ है। खैर, इस बीच ये पांच बड़ी बातों के साथ आपने एक बार मार्केट तो समझ लिया, जान लिया। अब जल्दी से ये भी देख लेते हैं कि हम कार्यक्रम में आगे कैसे बढ़ने वाले हैं। सबसे पहले थोड़ी देर में हम आपके सामने ये रखने के कि अहम ट्रिगर कौन से हैं, खबरों वाले shares आपके सामने आ जाएंगे। अप्रैल में कहाँ बनेगा पैसा ये आप जानेंगे। अच्छा, एक और चीज़, जब अप्रैल वाली सीरीज के हम डिस्कस कर रहे होंगे तो एक दो साल का नहीं बल्कि 10 साल का आंकड़ा हमने रखा है, ताकि दो बड़े चुनाव जो पाँच पाँच साल में केंद्र के चुनाव होते हैं उसका भी आंकलन आपको मिल पाए कि अप्रैल सीरीज में आखिरकार होता क्या है। सेक्टोरियल चर्निंग होगी तो एक्सपोर्ट्स, एक्सपर्ट्स कौन से बता रहे हैं, सेक्टर्स चलेंगे जानेगा आप। ढाई बजे Nifty को लेकर, बैंक Nifty को लेकर एनर्जी की स्ट्रेटजी जानेंगे। पौने दो बजे के आसपास कैसे रहेंगे मार्च ऑटो बिक्री के आंकड़े, इसका पूरा विश्लेषण होगा। इसमें टू व्हीलर, फोर व्हीलर दोनों ही कंपनीज हैं, तो ठीक नंबर्स आएंगे। एक तारीख को दो दिन की छुट्टी है, शनिवार इतवार। आप चाहें तो आज ही पोजीशंस बना लीजिएगा इन आंकड़ों को देखने के बाद, और कार्यक्रम में तो खैर हम डिस्कस करेंगे ही। बैन से बेनिफिट तीन बज के पाँच मिनट पे ये हम आपके सामने उतारेंगे, तो बैन से बेनिफिट होंगे।
खैर, इस बीच पूजा हमारे साथ जुड़ चुके हैं, फटाफट से उनसे ये जान लेते हैं कि आज के ट्रिगर कौन से हैं। बताएँ पूजा आप।
जी, अब अगले हफ्ते के ट्रिगर्स की हम बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट अप्रैल को, क्योंकि वित्त वर्ष खत्म हो रहा है 19 और वित्त वर्ष 2020 में हम एंट्री करेंगे, तो उस मौके पर बैंक हॉलिडे होगा और करेंसी बाजार भी बंद रहेंगे। इसके अलावा ऑटो बिक्री के आंकड़े भी आएंगे पहली तारीख को, तो ये दो इवेंट्स हैं जिन पर की नज़र रहेगी। सेकेंड अप्रैल यानी कि दूसरी तारीख को एमपीसी की बैठक शुरू होगी आरबीआई पॉलिसी में, तो यहाँ पर भी नज़र रहेगी। इसके अलावा आइडिया के राइट्स इशू की रिकॉर्ड डेट है, जिसमें कि वोडाफोन आइडिया की करीब पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए जुटाने की योजना है, तो ये दो इवेंट्स काफ़ी अहम होंगे। तीन अप्रैल को मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर का आईपीओ खुलेगा, यहाँ पर भी नज़र होगी और इसका जो प्राइस बैंड है वो आठ सौ सतहत्तर से आठ सौ अस्सी रुपये प्रति शेयर तय किया गया है। चार अप्रैल को आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी आएगी, जो फाइनल आउटकम आएगा वो आएगा, उस पर भी नजर रहेगी। और इसके अलावा क्वार्टर फोर एफ I nineteen के नतीजों का भी शुरुआत हो जाएगी, जिसमें कि शुरुआत हम हर बार देखते हैं कि जीएम ब्रेवरी से आ, की जाती है, तो उसके नतीजे आएंगे। और पाँच अप्रैल को टेक महिंद्रा के बायबैक में शेयर टेंडर करने का आखिरी दिन होगा, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इवेंट है जिस पर कि आपको नज़र रखनी है।
ठीक है, तो ये कुछ एक अहम ट्रिगर्स हैं जिसमें अर्निंग का ट्रिगर भी इसी हफ्ते यानी कि अगले हफ्ते से शुरू हो जाएगा, तो ध्यान रखें जीएम ब्रिवरीज के साथ ये नंबर्स के आगाज़ होता है, शुरुआत होती है। और आज लीकर वाले stocks वैसे भी थोड़ा तेज़ हैं, यूनाइटेड स्पिरिट्स आज ही गति पकड़े हुए है और उस समय दिन के ऊपरी स्तरों पे आके यूएसएल का शेयर इस समय कामकाज करते दिख रहा है। इस बीच मेरे साथ मेहमान भी जुड़ रहे हैं और राकेश बंसल जी हमारे साथ दिल्ली से हैं, कुणाल जी भी दिल्ली से हैं, नितिन मुरारका थोड़ी देर में जुड़ जाएंगे, वो भी दिल्ली से ही हैं और इनफैक्ट जुड़ चुके हैं। और मेरे साथ मुंबई से एक और ख़ास मेहमान जुड़े हैं, उनका नाम है विश्वेश। और विश्वेश की एक ट्रेड है वेदांता, आपने कल दिया था, कल मैं तो भागीदार नहीं बन पाया उस समय जिसमें आप ये सौदा दे रहे थे, लेकिन आज आप बड़ी चर्चा सुनी है इस वेदांता की।
जी सर।
तो आज मेटल्स के जब शेयर हम डिस्कस कर रहे थे ना, बार बार मेरी नज़र वेदांता पे जा रही थी। वेदांता से सब करते हैं शुरुआत। विश्वेश जी, अभी क्या करना चाहिए जिनके पास इंट्राडे के कल के उठाए हुए सौदे आज कट रहे हैं या काटने हैं उनको, या फिर अभी ये रखना है वेदांता? और
डिम्पी, मेरे हिसाब से रखना चाहिए। देखो, आज के दिन में after a very long time metal index positive है और वेदांता की अगर पर्टिकुलर बात करें तो वेदांता पूरी मार्च सीरीज़ में 180 के ऊपर नहीं गया था, ठीक है।
hmm हम्म हम्म
आज सीरीज़ के खुलते ही वो 180 के ऊपर है और जैसे कि मैं अभी वेदांता का डेटा चेक कर रहा हूँ, जिस हिसाब से बिल्टअप वगैरह है, मेरा ऐसा मानना है कि स्टॉक में कहीं ना कहीं मेजर शॉर्ट कवरिंग आपको देखने मिल सकती है।
हम्म
दूसरी चीज़ ये कि ऑप्शन में जब आप देख के जाके देखते हो वेदांता में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट, तो 190 के कॉल ऑप्शन में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है और आज के दिन में वहाँ पे almost nine lakh twenty two thousand share add हुए हैं। मेरा ऐसा मानना है ये डायरेक्शनल बाइंग है।
हम्म
तो यहाँ पे आप स्टॉक होल्ड कीजिए, ये एक्सपायरी शायद मेटल के लिए उतनी ख़राब नहीं हो सकती जितनी पिछली हुई थी। तो उस लिहाज से मेरा ऐसा मानना है वेदांता करंट स्तर से आपको एटलीस्ट टेन टू फिफ्टीन परसेंट ये सीरीज़ के अंदर मूव दे सकता है।
दस से पंद्रह परसेंट।
जी।
यानी कि 200 का भाव आ सकता है फिर तो।
बिल्कुल। इनफैक्ट मैं जिंदाल स्टील भी देख रहा था और जिंदाल स्टील में जिस हिसाब से डेटा उभर के आ रहा है, इनफैक्ट शायद लेटर ऑफ द शो में हम पोजिशनल बाय कॉल भी दें।
हम्म। जिस पर डिस्कस करें हाँ।
देखिए, आप भी देखते हो चार्ट, मैं भी चार्ट देखता हूँ, मैं डेटा भी देखता हूँ। आज लोएस्ट ओपन इंटरेस्ट था कल की सीरीज़ में और आज बहुत बड़ा स्पाइक हुआ है और एक पैटर्न विकसित हुआ है, उसको इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
जो टारगेट इसका आ रहा है वो करीबन 225 के आसपास आ रहा है।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से Jindal steel, for that matter Vedanta, ये सीरीज मेटल के लिए उतनी बुरी नहीं रहनी चाहिए, मेरे हिसाब से अच्छी रहनी चाहिए।
ठीक है, इंटरेस्टिंग। आज मैटर्स के शेयरों ने कब्जा कर रखा है स्क्रीन पर। आप सेल देखिए साढ़े पाँच से छः परसेंट ऊपर, जे एस डब्ल्यू स्टील आज ऊपर है, वेदांता आज ऊपर है। ज़्यादातर शेयर आज को पाँच पाँच छः छः परसेंट तक का मूव देते हुए दिखेंगे। एक और सेक्टर भी है जो कि फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स है, यहाँ पर भी कुछ एक shares ऐसे हैं जो धीरे धीरे रुक रुक के क्या बेस बना चुके हैं, वापस ऊपर आएंगे, ये जानते हैं। कुणाल जी नमस्कार सर, पहले तो शुक्रिया कार्यक्रम में फिर से एक बार समय देने के लिए। बंसल जी आपका भी स्वागत है, नितिन जी आपका भी स्वागत है, आप तीनों मेहमान हमारे साथ दिल्ली से हैं। कुणाल जी आपसे मैं शुरू कर रहा हूँ। आज कैडिला पे ना एक पॉजिटिव खबर आई थी, उसके से थोड़ा सा ऊपर हो गया था वो शेयर। ये कैडिला ल्यूपिन दोनों के चार्ट एक बार जरा देख के बताइए, कहीं कुछ रिवर्सल दिख रहा है क्या? क्योंकि अगर चर्निंग अगर होनी है तो मेटल्स और फार्मा दोनों का नाम लिया जा रहा है, इसलिए दो शेयर मैंने आपके लिए चुन के अलग से रखे हैं, एक ल्यूपिन और एक कैडिला।
देखिए, मुझे लगता है डिम्पी, देखिए लुपिन के चार्ट में तो किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं है।
ठीक है।
लुपिन लगातार बाजार को अंडर परफॉर्म करता आया है, 760 का एक ब्रेकडाउन भी हुआ है। आज पुल बैक जरूर हम देख रहे हैं, वो शायद इसलिए है कि एक्सपायरी के जो दबाव थे उसमें एक बार के लिए राहत मिली है, तो शायद एक पुल बैक एक्शन है जो कि लुपिन में भी देख रहे हैं हम और कैडिला में भी देख रहे हैं। लुपिन और कैडिला की तुलना करें तो लुपिन का चार्ट कमजोर, कैडिला का इसके मुकाबले थोड़ा ज्यादा मजबूत लगता है।
हम्म।
तो अगर इन दोनों में चुनाव करना हो तो कैडिला चुनना चाहिए।
हम्म।
लेकिन इन सभी में जो सबसे बेहतरीन चार्ट है वो औरो फार्मा का है, जिसमें मुझे लगता है कि एक रेंज कंसोलिडेशन हो रहा है और जैसे ही औरो फार्मा में बड़ा ब्रेकआउट आएगा मुझे लगता है कि उस काउंटर में आपको बड़ी तेजी देखने को मिलेगी।
हम्म।
तो अगर इन तीनों में चुनना हो तो मुझे लगता है कि औरो फार्मा चुनना चाहिए।
ठीक है, और फार्मा चुनना चाहिए। और कुणाल जी मैं एक आपको और बधाई दे दूं अपोलो हॉस्पिटल्स के लिए, ये करीब पाँच साढ़े पाँच छः परसेंट अब ऊपर आ रहा है। आज आपके सुबह सुबह का ये ट्रेड था अपोलो हॉस्पिटल, मेरे को अच्छी तरह से याद है, तो आपका टारगेट हो गया अचीव सर?
देखिए डिम्पी, जो हमारा टारगेट था अपोलो हॉस्पिटल में वो बारह सौ साठ रुपए का टारगेट था, बारह सौ अट्ठावन रुपए पचहत्तर पैसे, यानी कि एक रुपए पच्चीस पैसे से टारगेट से अभी हम दूर हैं।
हाँ।
लेकिन टारगेट बहुत बड़ा और अग्रेसिव टारगेट था। ये काउंटर अब छह परसेंट ऊपर है, जब हमने रेकमेंड किया था उस समय डेढ़ परसेंट ऊपर था, तो चार परसेंट का मूव स्क्रीन पर आया है हमारी रिकमेंडेशन के बाद।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि टारगेट को अब इतनी उदारता तो आप दिखाएंगे डिम्पी जी, और टारगेट को अचीव मानेंगे मुझे लगता है।
सर उदारता की तो बात ही नहीं है, ये तो गर्व की और शौर्य की बात है। सिर्फ सैनिक शौर्य नहीं दिखाते बॉर्डर पे, ये भी एक तरह का वॉर जोन ही है जिसपे आप जैसे सोल्जर जो है ना, जिनको कमांडो ट्रेनिंग मिली हुई है, ये इसी वॉर जोन में इसी तरह से कमांडो ट्रेनिंग वाले जीत रहे हैं जो आपने बताया। आज देखिए इंडेक्स वहीं का वहीं खड़ा है, कोई ये कह सकता है चलते बाजार में तो कोई भी ट्रेड दे सकता है।
हम्म।
आज आप खड़े हुए मार्केट के अंदर कोई शेयर अगर डेढ़ परसेंट से ऊपर आए बीटा जिसका लो हो, शेयर में लेकर सौ तरह की डेट को लेकर प्रॉब्लम्स चल रही हो, उस शेयर को ढूंढना, समझना, उसके बाद चलना, ये अपने आप में कम नहीं है। तो इसके लिए, इस शौर्य के लिए आपको मैं बहुत बहुत बधाई फिर से दे रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ इसी तरह का शौर्य का और वीरता का आप वापस से मुजाहरा करते रहेंगे।
हम्म।
एक और शूरवीर हमारे साथ हैं, नितिन मुरारका। मैं उनसे जानूंगा कि एक्चुअली डाटा क्या बन रहा है, क्योंकि सुबह सुबह वो सीरीज के डाटा का एनालिसिस कर रहे थे। उससे पहले एक चीज़ और समझ लेते हैं, वो है जरा खबरों वाले shares. पहले जरा खबरों वाले shares जानते हैं और उसके बाद फिर नितिन जी के पास चल के आज का डाटा भी समझते हैं। तो पहले खबरों वाले shares देखते हैं। मान, मानसी हमारे साथ, दिवांशी हमारे साथ है। दिवांशी बताएं।
बिल्कुल, आज सबसे पहले गैस की कंपनियां जो हैं आईजीएल, एमजीएल, ओएनजीसी, ये सारी कंपनीज फोकस में है क्योंकि इस क्वार्टर के लिए अप्रैल से सितंबर के लिए जो गैस के प्राइसेस रिवाइज हुए हैं वो सरकार ने तय कर दी हैं और यहाँ पे जो घरेलू गैस की कीमतें हैं वो करीब 10 परसेंट तक बढ़ी हैं। कीमतें 3.36 डॉलर से बढ़कर 3.69 डॉलर यहाँ पे आती हुई दिखी है और साथ ही जो गहरे समुद्र की जो गैस की कीमतें हैं वो भी यहाँ पे बढ़ी हैं, 7.67 डॉलर से बढ़कर 9.32 डॉलर प्रति यूनिट की जो कीमत है वो आती हुई दिखी है। इसके चलते ओएनजीसी आज सबसे ज़्यादा फोकस में और चढ़ा भी है। साथ ही लक्ष्मी विलास बैंक फोकस में था। बुधवार को प्रमोटर ने करीब 1.9 परसेंट की जो हिस्सा था वो गिरवी रखा था। बजाज फाइनेंस ने ये जो हिस्सा है वो खरीद लिया है 1.89 परसेंट का। पीएनबी और पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ये दोनों ही आज फोकस में थे क्योंकि पीएनबी को पीएनबी हाउसिंग में अपनी जो 13 परसेंट की हिस्सेदारी है वो कम अब पीएनबी बेच पाएगी। जो दो यहाँ पे खरीदार हैं एलेंटिक ग्रुप और साथ ही वारदे प्रमोटर्स, ये दोनों ही करीब 1850 करोड़ में ये जो हिस्सेदारी है वो खरीदेंगे। साथ ही टीटी के प्रेस्टीज आज बोर्ड की बैठक थी जहां पे कंपनी ने बोनस इश्यू किया है। पांच शेयर पर एक शेयर का बोनस का ऐलान यहां पे कंपनी ने दे दिया है। और आखिर में कैडिला हेल्थ केयर, क्योंकि कंपनी को एक शेयर के लिए, एक दवा के लिए मंजूरी मिली है जो ब्लड प्रेशर की दवा है, उसके लिए कंपनी को यहाँ पे मंजूरी मिलती दिखी है यूएस एफडीए से, जो अहमदाबाद प्लांट से उत्पादन होती है। और आखिर में बड़े सौदे पर नजर कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप नजर कीजिए बीएचईएल आज 10 लाख शेयरों के बड़े सौदे हुए हैं। साथ ही आज एसबीआई लाइफ पर जहां पे पीएनबी पारिबा ने अपनी हिस्सेदारी बेची है, 36 लाख शेयरों के यहाँ पे बड़े सौदे हुए हैं। और आखिर में यूनाइटेड ब्रिवरीज जहां पे 10 लाख शेयर का बड़ा सौदा हुआ है तेरह सौ अस्सी रुपये प्रति शेयर पर।
ठीक है, यूनाइटेड ब्रूअरीज पे आज फिर से खरीदारी हुई है, तेरह सौ अस्सी का रेट है, उससे ऊपर ही आके ट्रेड कर रहा है। आज यूएसएल, यूबीएल दोनों ही हरे निशान में है। जिम ब्रिवरीज के नंबर आएंगे अगले हफ्ते से, तैयार रहिएगा। थोड़ा सा लिकर स्टॉक के अंदर एक्शन देखने को मिल सकता है। खैर इस बीच एक्शन है बिगुल के साथ। नितिन जी को तो जाने का समय नहीं मिल रहा क्योंकि उससे पहले एक बजाना होगा चार्ट कॉर्नर का बिगुल।
बंसल जी बताइए कौन सा शेयर ढूंढा है आपने?
डिम्पी जी, शेयर से पहले एक स्टैंप है स्टार हेल्थ केयर स्ट्राइड्स पर हमने, मैंने और कुणाल जी ने 461 के अराउंड एक बाय कॉल दिया था।
हम्म। बंसल जी आपने तो ये
479 का पहला टारगेट था और और यहाँ पर 479 के लेवल्स डिम्पी कैश में अचीव हुए हैं, तो वहाँ पर हमारा टारगेट अचीव हुआ है।
परसों दिया था ना? हाँ।
और अब आते हैं डिम्पी जी कॉल पर।
हाँ।
खरीदारी की राय है डिम्पी जी इंडिया सीमेंट पर, जहाँ पर बड़े चार्ट्स पर एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, एक मल्टी ईयर नेकलाइन टूटी है और डिम्पी 9% का ओपन इंटरेस्ट में इजाफा है।
हाँ।
और अगर आप ध्यान दें तो अनिल जी ने ओपनली बोला है कि इस कॉल में जब कॉल दो तो गलत निकलता है, बट जिस तरीके का डिम्पी अब ब्रेकआउट है, अब ये स्टॉक एक तरफा चलेगा और मुझे नहीं लगता कोई भी किसी भी तरीके से इंडिया सीमेंट में गलत निकलेगा। और यहाँ पर डिम्पी मुझे लगता नहीं है 120-22 से पहले स्टॉक रुकेगा। जिस तरीके का मोमेंटम वाला मार्केट है, 12-13 रुपए का non stop upmove India cement में देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक ओवरवेट खरीदारी की राय है। ओवर टू कुणाल जी।
देखिए डीपी जी, काफ़ी वक्त से यानी कि पिछले जब से शो आपका शुरू हुआ है तब से मैं और राकेश जी खींचातानी कर रहे हैं इंडिया सीमेंट को लेकर के और हाँ। हमें संकोच हो रहा था, लेकिन जिस तरह का ब्रेकआउट यहाँ पर आया है हम दोनों विवश हैं इस पर खरीदारी की राय देने के लिए, क्योंकि ब्रेकआउट बहुत दमदार है और इस काउंटर में पहले से ही संभावना बन रही थी कि एक बड़ा ब्रेकआउट आएगा। इंडिया सीमेंट ने 105 के लेवल को बहुत ही क्लियरली आज के ट्रेड में पार किया है और अब जो अगला पड़ाव है वो 115 से लेकर 120 के बीच में कहीं पर आएगा, तो यहाँ से 5% तक की तेजी आपको इंडिया सीमेंट में देखने को मिलेगी। इन स्तरों पर खरीदारी की राय है। यहां पर जो स्टॉप लॉस है 105 रुपए पर रखें, 112 रुपए का पहला लक्ष्य और 115 रुपए का इवेंचुअल टारगेट होगा और मुझे उम्मीद है कि इसके परे भी जाएगा, तो 120 रुपए का वास्तव में टारगेट बनता है, लेकिन क्योंकि एक या दो दिन का ट्रेड हम सुझा रहे हैं तो 112, 115 ये दो लक्ष्य हो।
हाँ बिल्कुल, आप ये सही इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि आज एक सीएलएसए की रिपोर्ट भी आई है, वो भी कह रही है कि सीमेंट कंपनी से प्राइस एक्शन तो हो चुका है नेशनल लेवल पे, लेकिन रियलाइजेशन का, इसकी मांग का अभी भी बहुत बड़ी गुंजाइश है, उसमें पूरी तरह से बढ़ सकता है। एक और फैक्टर भी आपको बताता हूँ, न केवल ये रिपोर्ट आई, आज सुनील सुब्रमण्यम में हमारे साथ थे सुंदरम म्यूचुअल फंड्स के, तो वो भी ये बात कह रहे थे कि सीमेंट एक ऐसा सेगमेंट है जहां पर अभी भी खरीदारी फंड्स की तरफ से होगी और जो सेक्टोरियल चर्निंग होनी है वो सीमेंट में आपको ज़्यादा इस बार दिखेगी। नितिन जी, इसमें एक तो सीमेंट का मेरे को पहले जरा रोल ओवर भी बताइएगा कि सीमेंट सेक्टर्स में रोल ओवर कैसे हुआ है, और दूसरा मेरे को आप अपनी स्टडी बताइए आज की Nifty Bank Nifty के डाटा को लेकर, ये, ये डाटा बंद कैसे रहा अप्रैल सीरीज के फर्स्ट डे में सर?
देखिए डिम्पी जी, पहले सीमेंट ले लेते हैं, फिर मैं आगे का डेटा बताता हूँ। सीमेंट में रोल ओवर काफ़ी शानदार है। जैसे एसीसी सीमेंट में 91 परसेंट है, इंडिया सीमेंट में जिसके डिस्कशन हो रहा है 95 परसेंट है। और इतने स्ट्रॉन्ग रोल ओवर के बाद अगर अगले दिन फॉलो ऑन बाइंग आ रही है, इसका मतलब है कि सारा का सारा क्या तो लॉन्ग रोल ओवर्स है और जो लोगों ने शॉर्ट रोल ओवर किया है वो ट्रैप हो गए हैं, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट मतलब ये हुआ कि किसी का लॉन्ग किसी का शॉर्ट। तो ये इतने स्ट्रॉन्ग रोल ओवर हैं और बायर्स के साइड से मोमेंटम आज आ रहा है, तो ये और मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा।
आ, आ, तो मुझे लग रहा है कि सीमेंट में अगले वीक भी दो चार दिन और अच्छी मूव आ सकती है, चार पाँच परसेंट की मूव आ सकती है। तो सीमेंट का रोल ओवर और डेटा पॉजिटिव मानेंगे। और वहीं अगर मैं Nifty में आता हूं तो Nifty का एक तो रोल ओवर का डेटा है और एक आज का जो डेटा डेवलपमेंट है। तो रोल ओवर में इस बार यह है कि एफ आईज ने कंपेयर टू March एक्सपायरी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रोल ओवर किया है। आ, उनकी जो लॉन्ग पोजीशन है उसमें लॉन्ग पोजीशन करीब करीब तीस परसेंट से इंक्रीज़ करी है कंपेयर टू प्रीवियस एक्सपायरी, और शॉर्ट पोजीशन को कम करी है, यानी कि वो लॉन्ग इंक्रीज़ कर रहे हैं, शॉर्ट को कम कर रहे हैं, एक पॉजिटिव है। ओवरऑल stocks में भी उनका डेटा काफ़ी पॉजिटिव है। तो ओवरऑल जो स्ट्रॉन्गर हैंड्स का डेटा है वो लॉन्ग रोल ओवर्स का है, पॉजिटिव डेटा है, यानी अप्रैल की एक्सपायरी आपको पॉजिटिव मिलेगी। बट उसमें एक थोड़ा सा कंसर्न ये मिला है कि करंट सिचुएशन में उनकी जो कॉल राइटिंग है, यानी स्ट्रॉन्गर हैंड्स की तरफ से कॉल राइटिंग थोड़ा ज़्यादा हो रखी है, तो इसके लिए बाजार इस लेवल पे थोड़ा सा अटक सकता है। दूसरी बात यह है कि जो ओपन इंटरेस्ट इस महीने का है वो प्रीवियस मंथ से 38% ज़्यादा है, यानी कि ज़्यादा पोजीशंस रोल ओवर हुई है और सारे लोग बुलिश व्यू में हैं, तो थोड़ा थकावट आप देख सकते हैं, थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है। अब मैं ओवरऑल पूरी एक्सपायरी में देखेंगे तो अप्रैल में पॉजिटिव ही मान रहा हूँ, बट अगर आज का डेटा देख रहा हूँ तो थोड़ा सा म्यूटेड साइडवेज और थोड़ा सा नेगेटिव साइड में जा रहा है, तो वो इंडिकेट कर रहा है कि थोड़ा हम लोग एक दो दिन साइडवेज टू करेक्टिव मोड में आ सकते हैं, उसके बाद फिर फॉलो ऑन रैली मिल सकती है। तो व्यू हम पॉजिटिव रखेंगे, बट आज हम बाइंग नहीं करेंगे, एक दो दिन और डेटा बनने दें। आज का डेटा बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं बन रहा है।
ठीक है, आज का डेटा पॉजिटिव नहीं बन रहा, सीरीज की शुरुआत है, दो दिन की फिर छुट्टी भी है, लेकिन हाँ सीमेंट को लेकर आपका ये जो बिल्कुल सही एनालिसिस है कि सीमेंट्स में लॉन्ग रोल ओवर्स हुए हैं, शॉर्ट्स के मंदी के सौदे कटे हैं, इसलिए आज India सीमेंट्स पे बंसल जी कुणाल जी की खरीदारी भी आ गई है।
हम्म।
और इस बीच अनिल जी हमारे साथ स्टूडियो में, लेकिन उससे पहले ही India सीमेंट,
ये जब से कल और आज कल सेकंड हाफ से अभी तक जो नितिन जी ने बाइंग से हाथ खींचा है और सारी प्रॉफिट बुकिंग की, तब से मार्केट चल नहीं रहा।
हाँ।
देखिए तो मार्केट जो नहीं बढ़ पा रहा है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ नितिन जी जिम्मेदार हैं।
हम्म नितिन जी और उनका डाटा,
ये हाँ, हाँ, और उनका डाटा हमारे लिए तो नितिन जी है। नितिन जी जिसको जिम्मेदार ठहराना चाहे आगे ठहरा सके, है ना, तो उन्हीं की वजह से।
हमारे लिए तो नितिन जी रिफाइंड फॉर्म में।
हम्म।
नितिन जी देख लो आप, अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सारी।
<laughs> अच्छा, अभी आप India सीमेंट रिकमेंड कर रहे थे बन
बंसल जी कुणाल जी कह रहे हैं कि वो जब से शो में बैठे थे तो कश्मकश में थे, दे के नहीं दे।
हम्म।
हालांकि मैं तो उनको पहले ही शूरवीर की उपाधि दे चुका हूं कुणाल जी को कि आप शूरवीरता के साथ शेयर दे दिया कीजिए, तो उन्होंने दिया आपकी एब्सेंस में।
मेरी मेरी एब्सेंस में दे दिया उन्होंने, शायद मैं होता तो हिम्मत बड़ी मुश्किल है। लेकिन कल, कल तो बंसल जी ने कल सुबह दिया था India सीमेंट, तब तो 102 103 का ही भाव था।
जी।
आज 109 के भाव पे भी कह रहे हैं भर भर के ले लो।
हाँ, तो, तो फिर डरने की क्या जरूरत है, उन्होंने तो 102 103 में भी दिया। बंसल जी 102 103 में कल दिया था ना आपने?
देखिए कल तो अनिल जी मैंने कुणाल जी से जैसे वो कई बार प्रीएम्प्ट करते हैं कि ब्रेकआउट होगा, तो मैंने ब्रेकआउट से पहले दिया था। अब तो अनिल जी ब्रेकआउट हो चुका है।
नहीं, नहीं, वो कल दिया था, परसों दिया। एक मिनट, एक मिनट, मुझे याद करने दीजिए, रुकिए रुकिए,
कल कल मॉर्निंग।
नहीं नहीं अनिल जी कल दिया था।
मेरी याददाश्त भी तो मैं चेक कर लूँ। कोटक सिक्योरिटीज की रिपोर्ट पे साउथ में 5 रुपए सीमेंट के दाम बढ़ेंगे, ऐसी कुछ बात आपने कही थी क्या?
हाँ कल ही करी थी अनिल जी।
हम्म
हाँ, याद है ना बराबर।
हाँ, बिल्कुल। अरे बंसल जी बताइए ना, याददाश्त कितनी तेज है, बोलिए तो सही।
<laughs>
नहीं, अरे अनिल जी की यादाश्त तो काफी तेज है, बट अनिल जी आपके लिए एक मैसेज है, आप थे नहीं जब आपने मैंने कॉल दिया। अब अनिल जी आप इंडिया सीमेंट का डर निकाल दीजिए, अब इसमें जो ब्रेकआउट हुआ है, अब ये 12-15 रुपए एक डायरेक्शन में चलेगा तो आपको भरपूर मौके देगा व्यूअर्स के लिए।
हाँ।
पता नहीं आप कितने दो दो हजार रुपए बीच में बनवा सकते हैं। यहाँ पर अब कोई किसी किस्म का स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होगा।
बंसल जी कह रहे हैं भाई ये एक तरफ होगा जाएगा।
तीन ही तो स्टॉक से डरता हूँ, तीन स्टॉक से डरता हूँ। एक तो आप दोनों को देख के इंडिया सीमेंट से, विश्वेश जी को देख के जस्ट डायल से, और जैन साहब को देख के जैन इरिगेशन से।
जी है नहीं
<laughs> बस बाकी कोई डर नहीं है मार्केट में। ये तीन ही जगह डरता हूँ मैं बस, बाकी तो फिर कोई भी आ जाइए। इवन आज तो आयशर भी रिकमेंड किया शॉर्ट, और देखिए एक बार तो टारगेट हमारा लगा दिया।
ए, एक और ट्रेड बीटीएसटी करता
अरे बिल्कुल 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 बिल्कुल, जल्दी से एक बढ़िया वाला बिल्कुल विश्वेश जी के लिए बताएं सर।
सर। ओ एम सीज में खरीदारी देखी जा रही है और वो खरीदारी आफ्टर अ रैली डिक्लाइन और वापस रिज्यूम हो रही है। तो मेरा ऐसा मानना है ओ एम सीज में बड़ा मूव जो एंटिसिपेटेड था वो वापस रिज्यूम हो रहा है।
हम्म
तो आई ओ सी हमने दिया था, एच पी सी एल हमने दिया था, थर्ड हम स्टॉक पिक कर रहे हैं वो है B P C L.
बीपी से।
हम्म
B P C L खरीदने की सलाह है। अप्रैल फ्यूचर 397.80 के आसपास चल रहा है। मेरा ऐसा मानना है स्टॉक में 388 का स्टॉप लॉस रखे। पहला जो टारगेट है वो 411 का और दूसरा टारगेट 430 का। यहाँ से बहुत स्विफ्ट मूव देखने, इनफैक्ट लास्ट चार दिन के जो आइडेंटिकल स्विंग लोज बने हैं वो समवेयर अराउंड 376 के आसपास, मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म बॉटम 376 पे बन गया है और यहाँ से सीधा मूव 412 तक देखने मिल सकता है। तो हमारे बीटीएसटी के जो व्यूअर्स हैं वो 410-11 के टारगेट के लिए खरीदे और जो पोजिशनल के लिए कैरी करना चाहते हैं वो 430 तक के टारगेट खरीदे और बीपीसीएल में खरीदारी के।
तो जवाब मैं आपसे इस सवाल का लेना चाहता हूं कि पहले और दूसरे टारगेट में इतना फर्क क्यों?
ओके, तो पहला जो टारगेट है वो प्रीवियस स्विंग का है सर।
हम्म
प्रीवियस स्विंग मतलब कि 20 मार्च के आसपास वो हाई बना था। तो जनरली कोई भी स्टॉक अप ट्रेंड में होता है तो अपने स्विंग के आसपास आता है, हाई के आसपास आता है, तो वहाँ अटकता है। तो उस सूरत में क्या होता है, जो इम्पेशेंट ट्रेडर होते हैं वो कई बार अपनी पोजीशन जो है वो लूज कर लेते हैं। तो पोजिशनल ट्रेडर को अगर लंबा टारगेट पता हो तो वो खड़े रह सकते हैं। और आज के दिन में जिस हिसाब से डेटा शेप अप होकर आ रहा है, मेरे हिसाब से यहाँ पे बहुत अच्छा you know built-up है। तो करीबन you know O I position देखें तो four lakh ninety six thousand share add हुए हैं और ओपन इंटरेस्ट में अगर आप इजाफा देखें तो मेरे हिसाब से 400 के कॉल में 3 लाख शेयर ऐड हुए हैं विद द इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी राइजिंग। तो ये डायरेक्शनल बाइंग है और मेरा ऐसा मानना है बीपीसीएल यहाँ से बहुत ही बढ़िया मूव देना चाहिए।
ठीक है, बहुत बढ़िया मूव देना चाहिए। अगर आप बढ़िया मूव चाहते हैं तो इसको भी खरीदारी करें। 411 का टारगेट है, विश्वेश कह रहे हैं, 430 का स्टॉप लॉस है और तीन सौ अट्ठासी रुपये का एक स्टॉप लॉस भी है। 400 की दहलीज को कर रहा है पार, तो इस पर इंटरेस्टिंग है। पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि इंटरनेशनल मार्केट में भी शायद क्रूड कहीं टूट ना जाए। अगर टूटा तो इसके लिए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। रुपया तो <clears throat> अभी भी इतना कमज़ोर हुआ नहीं है। खैर, इस बीच थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, जैन साहब का भी स्वागत करते हैं, जयपुर से हमारे साथ जुड़े हैं। जैन साहब, ये मार्केट के अंदर जैसे अभी नितिन जी भी कह रहे हैं कि थोड़ा सा ठहराव है, थोड़ा सा रुक भी सकता है बाजार, लेकिन फिर से तेज़ हो जाएगा। ये ठहराव का फ़ायदा कहाँ पे उठाएं? सेक्टोरियल चर्निंग भी दिख रही है। आज देखिए बैंक Nifty नहीं चल रहा, लेकिन कुछ एफएमसीजी की कंपनियां, IT की कंपनियां चल रही हैं। तो ये सेक्टोरियल चर्निंग कहाँ पे आपको लगती होएगी?
नहीं, बिल्कुल बहुत सही एनालिसिस है। मुझे भी ऐसा लगता है कि थोड़ा एग्रेसिव कम होना चाहिए, मतलब ओवर एग्रेसिव ना हो, और जो मार्केट है कहीं ना कहीं जो हाइज के आसपास वहाँ पे रेजिस्टेंस भी फेस करना चाहिए। एक बहुत बड़ी रैली आ चुकी है और अब अप्रैल का मंथ अब बहुत इवेंटफुल है, सामने क्रेडिट पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी है, फिर बाद में इलेक्शंस शुरू हो रहे हैं, तो इतना ईजी नहीं रहेगा कि यहाँ पे आप पैसा बना ले, क्योंकि बहुत वॉलेटाइल रहेगा। बट फिर भी ऐसा लगता है कि जो डिफेंसिव stocks में जो आज चाल है, मुझे लगता है कि pharma can be a very good sector. IT in fact जो एक्सेंचर के कल अर्निंग्स आए उसके बाद IT में थोड़ा बहुत एक रुझान आया है, और जो करेंसी की परसों भी बात हो रही थी, आप ही के साथ बात हो रही थी कि IT में क्या हो रहा है, ये करें जो एक लल आ रखा है, तो यही मेरा कहना था कि कहीं ना कहीं अगर करेंसी जो टॉप आउट हो जाए, मतलब रुपये अगर टॉप आउट हो जाए तो यहाँ पे भी एक उछाल आएगा, और वैसा ही एक देखने को मिला है। और एफएमसीजी में आज चूंकि ब्रिटानिया आया है तो मुझे लगता है कि आईटीसी भी अच्छा कर रहा है और ब्रिटानिया भी करेगा शायद, ऐसा मेरा मानना है। तो ये डिफेंसिव stocks में जाना चाहिए। फिर दूसरा मुझे ऐसा लगता है बैंक Nifty और Nifty, bank Nifty out perform कर रहा था, तो इसलिए वहां पे बहुत बड़ी तेजी आ चुकी है। But overall mid caps and small caps में बिल्कुल रुझान रहेगा, क्योंकि मार्केट यहीं पे भी अगर रह जाए तो मिड कैप और स्मॉल कैप में अंडर करंट अब धीरे धीरे स्ट्रांग बन रहा है और वहां पे तेजी बन सकती है।
ठीक है, इंटरेस्टिंग। <clears throat> तो आपको थोड़ा सेक्टोरल चर्निंग करनी है। इंडेक्स में आपको थोड़ा बहुत करेक्शन दिख भी जाए तो दिख जाए, लेकिन ये आपको सेक्टोरल चर्निंग से बेनिफिट मिल जाएगा। फार्मास्यूटिकल एक और कंपनीज हैं, थोड़ा बहुत IT पे रुझाना पॉजिटिव रखें, सीमेंट कंपनीज पे पॉजिटिव रोल ओवर हुआ है, यहाँ पे ज़रा ध्यान रखें। फिलहाल इकतीस अंकों की बढ़त के साथ Nifty वापस से 11,600 के आ गया है पार।
दस ग्यारह छः सौ, ये मैं दस से ग्यारह हज़ार में मूव करने में बहुत मुश्किल आ रही है मुझे, बहुत टाइम हो गया है।
सर स्पीड बहुत थी ना Nifty की, इसलिए ऐसा।
हम्म चलिए कोई हम्म ग्यारह हज़ार छः सौ दो, ओके, ग्यारह छः सौ के, लेकिन बड़ी टाइट रेंज रही साठ पॉइंट की, दस पाँच सौ सत्तर, दस ग्यारह छः सौ, ग्यारह पाँच सौ सत्तर, ग्यारह छः सौ तीस, इस साठ पॉइंट की रेंज में पूरा वक्त आज हमने बिता दिया है।
11,602 अभी इस तरह है।
लेकिन हाँ, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भरपूर है। गेल ये गिरने में आज बड़ा आगे रहा है, तीन परसेंट नीचे है। कोई खास ऐसी वजह सुनने में तो नहीं आई?
आज सिर्फ एक गैस के प्राइसेस को ज़रूर बढ़ाया गया, वो पहले से एंटिसिपेटेड था और 3.9 डॉलर्स बढ़ना चाहिए था, 3.67 डॉलर्स ही बढ़े हैं, बट लेकिन वो मार्केट के अनुमान से था।
हाँ वो तो आ, कल से बात भी आ, आप हम्म।
तो कुछ मैन्युफैक्चरिंग वाली कंपनीज ने शार्प टिक दिखाए थे, जैसे कि ओ एन जी सी, रिलायंस, लेकिन जो ट्रांसमिशन में है, जो इसके कंज्यूमर्स हैं, उनमें थोड़ा सा गिरावट आई थी।
हम्म
गेल उसी समय से टूटा है जिसमें गैस के प्राइसेस थी। तो ट्रांसमिशन वाली कंपनीज जो ट्रेड करती है टिपिकली गैस की, उनमें थोड़ा सा रहता है प्रेशर अगर कभी भी कभार दाम बढ़ जाए तो।
हम्म बिल्कुल।
तो थोड़ा गेल के, बंसल जी जरा गेल के चार्ट्स देखकर बताइए क्या करना चाहिए।
देखिए अनिल जी, बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर है गेल का, और टेक्निकली अगर आप गेल को देखें तो इसमें नीचे में एक अच्छा बेस है और ये स्टॉक अनिल जी ऐसा है ऊपर जाता है, ऊपर से करेक्शन मार देता है अनएक्सपेक्टेडली। नीचे में 340 के अराउंड एक इमीडिएट सपोर्ट है, वो टूटे अनिल जी तब कुछ गड़बड़ है। और ऊपर में एक अब एज ऑफ now temporary देखें तो 360 के अराउंड एक रेजिस्टेंस बना है और टेक्निकली इस रेंज में ये ट्रेड कर रहा है, तो मेरा ऐसा मानना है थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना चाहिए गेल में नई पोजीशन लेने के लिए।
हम्म तो गेल में नई पोजीशन लेने के पहले थोड़ा सा इंतज़ार करें, लेकिन अप्रैल सीरीज़ की हो चुकी है शुरुआत और अब इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। ये जानना ज़रूरी है कि इस सीरीज़ की चाल कैसी रहेगी, कहाँ पैसा बनेगा, कौन से बातों पर आपको ख़ास तौर से ध्यान रखनी चाहिए। तो हमारे वायदा कारोबार के विशेषज्ञ रजत देवगन, रजत जी सारी तैयारी डिटेल्स,
हम्म।
डिटेल्स है, अर्निंग सीजन है, अर्निंग सीजन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मार्केट के लिए।
हाँ नतीजे आएंगे।
हाँ, और प्री इलेक्शन लड़ाई तो कहीं ना कहीं चल ही रही है, तो चुनावों से पहले अभी भी जानकार मान रहे तेजी।
हम्म
जो मैंने डेटा आपके साथ डिस्कस किया था उसमें तो यही था कि सात बार तो पॉजिटिव रहे हैं पिछली दस बार में।
दस में से सात बार ऊपर।
हाँ, और रिसेंट तीन साल पॉजिटिव ही रहे हैं। 2014 भी आपने पूछा था, वहाँ पर जब इलेक्शन ईयर था तब भी तीन परसेंट के आसपास के रिटर्न थे और सबसे बेहतरीन रिटर्न मिले हैं दो हज़ार नौ में, जहाँ पर बारह परसेंट मार्केट चढ़ा था। तो आप ये देखिए ट्रेंड जी आपकी स्क्रीन पे है,
हाँ, तो दस साल बाद फिर से 2009 के बाद 2019 नहीं हो सकता दस परसेंट रिटर्न वाले।
ऐसा हो सकता है इस बार मार्केट में जो स्ट्रेंथ है ना, हाँ स्ट्रेंथ है, कन्विक्शन अगर मार्केट के यहाँ से और बढ़ गई और लीड कर रहा है इस बार Nifty Bank, जब लीड कर रहा है तो फिर क्या चिंता की बात है।
<laughs> हाँ
पर आज थोड़ा सुस्त है Nifty Bank, पर आप ये समझिए कि पिछले तीन साल का ट्रेड जो है वो Nifty में पॉजिटिव साइड पे ही बनता हुआ नजर आया। हाँ, अब हमने एक पोल किया है अनिल जी आज, और उसमें जानने की कोशिश की कि यहाँ पर बाजार में क्या तेजी अभी और बढ़ेगी या फिर ठहर जाएगा बाजार। तो 45 परसेंट जानकार मान रहे हैं कि तेजी अभी और बढ़ेगी, आ, पर कंसोलिडेट होगा क्योंकि लगभग 800 पॉइंट्स की तेजी तो Nifty पकड़ चुका है पिछली सीरीज में, और साथ साथ साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा Nifty Bank में रफ्तार देखने को मिली। तो यहाँ से कुछ बहुत बड़ी अपसाइड तो नहीं, लेकिन हाँ ऑल टाइम हाई लेवल्स तक तो जरूर Nifty पहुंच जाएगा। पैंतीस परसेंट जानकार मान रहे हैं कि बाजार एक रेंज में फंसता हुआ नजर आएगा और मात्र दस परसेंट की यहाँ से गिरावट देखने को मिलेगी। अच्छा, अब रेंज भी रही तो Nifty की क्या रहेगी शुरुआती दस से बारह ट्रेडिंग सेशन में, तो वो है ग्यारह हज़ार चार सौ से ग्यारह हज़ार आठ सौ। बाजार ग्यारह हज़ार चार सौ के नीचे जाने को तैयार नहीं होगा, ये ज़्यादातर जानकार मान रहे हैं, और ऐसे में ऑल टाइम हाई लेवल्स छूने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सेक्टर वही जो आज चले उसमें तीनों टॉप में है, मेटल, ऑटो और साथ साथ फार्मा, ये ज़्यादातर जानकारों की लिस्ट में आ गए, पिछड़ रहे थे तीनों ही सेक्टर्स लेकिन आज चल रहे हैं। और इसके अलावा बैंकिंग तो फ्लेवर है मार्केट का, साथ ही है कैपिटल गुड्स।
मेटल ऑटो चलेंगे दोनों?
अभी और चल, विश्वेश जी भी तो बैठे हैं, कल वो वेदांता नहीं पूछ लीजिए, वेदांता दिया था उन्होंने।
नहीं, मेटल तो ठीक है, ऑटो भी चला रहे हैं। हाँ वेदांता तो आपका टारगेट हो गया असल।
जी सर, मेरे हिसाब से ये सीरीज़ का सबसे बेस्ट परफॉर्मर मेटल होगा।
हम्म
लॉजिक रीजनिंग मैं नहीं दिखूँगा, लेकिन थर्टी थाउजेंड मेटल इंडेक्स का चार्ट ही मैं देख रहा था क्योंकि रजत ने discuss three thousand sixty six इसके ऊपर अगर निकला तो थर्टी थ्री अभी चल रहा है three thousand thirty nine, three thousand forty, तीन हज़ार चालीस पचास।
हम्म अभी कितना है? चालीस। तो ये जैसे निकलेगा छियासठ के ऊपर बता दोगे आप?
हाँ, मेरे हिसाब से मेरे पास तो लाइव डेटा आता है, मैं ट्रैक कर बता दूंगा।
हाँ बता दोगे ना, हम आपके भरोसे रहे ना, नहीं तो किसी और को दे दें काम हम।
उसके, उसके ऊपर नहीं, उसके ऊपर 300 पॉइंट की तेजी।
हाँ हाँ,
तो अभी मैं I was checking constitution of metal, तो मेरे हिसाब से जिंदाल स्टील में यहाँ से मुंह लग रहा है, वेदांता में मुंह लग रहा है, सेल में मुंह लग रहा है, और सब में एक ही टिपिकल पैटर्न है,
सबसे ज़्यादा वजन किसका है मेटल इंडेक्स में, वो चेक करना पड़ेगा।
वो सर चेक करना पड़ेगा।
ओके, मेरे ख्याल से हिंडाल्को टाटा स्टील का होगा ना,
टाटा स्टील का भी हो सकता है।
हाँ, फ्री फ्लोट के हिसाब से उन कंपनी
टाटा स्टील का होगा, बराबर। टाटा स्टील, टाटा स्टील अनडाउटेडली। ठीक है, तो टाटा स्टील पे नज़र रखेंगे और ये पॉइंट जैसे पार करेंगे। वैसे मैं स्टैंड बाई के लिए एक काम करता हूँ, कुणाल जी को भी बोल ही देता हूँ, क्या पता नहीं आपका भरोसा नहीं, आप बताएं ना बताएं, आप शो पे हो नहीं हो।
क्या बोल दीजिए
कुणाल जी राकेश जी तो हर वक्त शो पे रहते हैं।
ना, परमानेंट है,
तो कितना, तीन हज़ार छियासठ।
मतलब उनका भी लेवल ले लीजिए, मेरा ऐसा मानना है कि that would be much better.
हाँ अच्छा ठीक है, तो चलिए मे, मेटल सेक्टर में अगर ब्रेकआउट आ जाए कुणाल जी तो जरा बता दीजिएगा तुरंत प्रभाव से, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और बता दीजिए, कुणाल जी बताएंगे वो बिगुल के बाद। बजाइए बीटीएसटी का बिगुल, बताएं सर बीटीएसटी।
अनिल जी, खरीदारी की राय है और खरीदना है फेडरल बैंक को। देखिए धीरे धीरे करके सारे निजी बैंक एक के बाद एक परफॉर्म कर रहे हैं। फेडरल बैंक भी आज परफॉर्म कर रहा है और इसने एक ब्रेकआउट दिया है। ये जो ब्रेकआउट है ये सतानवे रुपए के ऊपर आया है। सतानवे अगर आप देखें तो जनवरी 2019 में इस काउंटर ने सतानवे का स्तर छुआ था और वहां से फिर बड़ी गिरावट आई थी। आज इसने 97 की इस रेजिस्टेंस, इस बाधा को बहुत डिसाइडेडली पार किया है और मुझे लगता है कि अब ये तीन डिजिट में जाने के लिए पूरी तरह तैयार है। 110 रुपए तक के लेवल्स भी फेडरल बैंक में आते हुए दिख सकते हैं। और बैंक Nifty भी अगर आप नोट करें अनिल जी तो अभी अभी हरे निशान में फ्यूचर्स में लौट आया है। तो मुझे लगता है कि बैंक Nifty में जो तेजी हमने देखी थी पिछली एक्सपायरी में वो अभी भी जारी रहेगी और फेडरल बैंक को मौजूदा स्तरों पर बाय करना चाहिए। यहां पर पिचानवे रुपए पचास पैसे पर स्टॉप लॉस रखना है। पहला टारगेट 101 का और दूसरा 104 रुपए का होगा। हालांकि इसका इवेंचुअल टारगेट 112 रुपए का है, तो फेडरल बैंक मौजूदा स्तरों पर बाय करने के राय।
फेडरल बैंक यहाँ पे खरीदना है। बैंक Nifty के मूव को देख के ऐसा लगता है कि जो बियर है ना, जो इसको शॉर्ट करना चाह रहे हैं, उनके लिए एक ही डायलॉग है, इनसे हो पाएगा।
हम्म।
बैंक Nifty नहीं इनसे शॉर्ट हो पाएगा। बैंक Nifty जो ताबड़तोड़ तरीके से चला है March सीरीज के अंदर, अप्रैल का पहला ही दिन है, आज वो डेढ़ सौ पॉइंट देख के खुश हो रहे होंगे कि किसी तरह से देखिए आज हमने बैंक Nifty को नीचे कर दिया, लेकिन बारह बजे तक तो स्थिति रहती है, उसके बाद ऐसा कुछ नहीं होता। आज फिर से बैंक Nifty वापस हरे निशान में आने की कोशिश कर रहा है और Nifty Bank लीजिए आ गया हरे निशान में। बंसल जी आप भी कुछ कहना चाहते हैं?
नहीं डिम्पी जी, मैं अनिल जी से एक प्रश्न पूछना चाहता हूं। देखिए, कल Nifty में एक ब्रेकआउट हुआ 11,560 पैंसठ के ऊपर, मैंने बाय कॉल भी दिया था। उस समय अनिल जी ने एक अपना एक बताया कि वो एक्सपायरी के दिन तीन बजे के बाद के ब्रेकआउट ब्रेक ब्रेकडाउन वगैरह नहीं देखते हैं।
हम्म
अब तो पूरा दिन कंफर्टेबली इन स्तरों के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो अब अनिल जी कब साथ देंगे? Nifty में एक एग्रेसिव टारगेट 11,700 का कब देंगे, मैं उसकी वेट कर रहा हूं, तो उस पर अनिल जी से पूछना चाहता हूं।
बताएं सर।
साथ है हमेशा, हम साथ साथ हैं।
हम साथ साथ।
हाँ, बस खाली वो एक्सपायरी साढ़े तीन बजे तक का ही साथ नहीं था, उसके बाद तो तुरंत है। साढ़े तीन के बाद तो मिल गया था ना साथ। बंसल जी, वो मैंने कहा था आपको कि साढ़े तीन बजे के बाद कल सुबह डेटा देखते तो बिल्कुल व्यू पॉजिटिव है। और आप देख लीजिए, आज तो शॉर्ट कॉल दी भी नहीं है बैंक Nifty में।
हाँ।
तो अगर मैं बैंक Nifty में शॉर्ट कॉल नहीं दे रहा हूँ तो Nifty में तो आप मान के चलिए कि तेजी होगी बिल्कुल।
हम्म
और फिर भी अगर आपको थोड़ी भी शंका शुबा है मेरे समर्थन को लेकर तो बस दो तीन मिनट दे दीजिए, ढाई बज चुके हैं, मेरी स्ट्रेटेजी का टाइम हो रहा है उस वक्त, उसके बाद मेरे विचार सुन लीजिएगा।
हाँ
सर एक बीटीएसटी,
ठीक है, एक बीटीएसटी का बिगुल इस बीच।
हम्म
सर बताएं विश्वेश जी।
क्योंकि मेटल्स की बात हो रही है और मेटल में आज के दिन में जो डेटा शेपअप हो रहा है वो फिनोमिनल है, और फर्स्ट डे ऑफ सीरीज़ में इतने बड़े इंडेक्स में जो अंडर परफॉर्म था वहाँ पे इस तरह के मूव आ रहे हैं, तो I am very tempted to you know be on the right side of the trend.
हम्म
मेरा ऐसा मानना है नेशनल एल्यूमिनियम को खरीदना चाहिए, फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास चल रहा है, फिफ्टी फोर रुपीज़ का स्टॉप लॉस रखना है। पहला टारगेट होगा फिफ्टी एट फिफ्टी का और उसके ऊपर दूसरा टारगेट होगा सिक्सटी थ्री का। तो करना यह है कि अगर आप खरीदते हो और अगर पहला टारगेट अचीव हो जाता है तो प्रॉफिट नहीं बुक करना है, आपको स्टॉप लॉस कॉस्ट पे करना है। जिस हिसाब से ब्रेकआउट है मुझे बहुत ही हाई कॉन्फिडेंस है, इनफैक्ट मैं बोलूँगा ओवरवेट होके आप यहाँ पे नेशनल एल्यूमिनियम को खरीदिए। सिक्सटी थ्री के स्तर आपको शायद दो या तीन दिनों में बहुत तेज़ देखने मिल सकते हैं।
वाह, 63 के लेवल्स मिल जाएंगे। खैर इसका तो साइज़ भी बड़ा, लॉट साइज़ भी, तो आपको एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा।
स्टॉप लॉस क्या बताया आपने?
फिफ्टी फोर।
चौवन का स्टॉप लॉस, छप्पन पच्चीस पर एंट्री मार लीजिए, तिरसठ रुपए के टारगेट के लिए नेल्को में खरीदारी करने की राय। हम्म
ठीक है, तो नेल्को पे आप कर सकते हैं आप खरीदारी। खैर इस बीच थोड़ी देर में हम आपके सामने आंकड़े भी रखने वाले हैं जो कि Nifty और बैंक Nifty के स्ट्रेटजी को लेकर होगा, लेकिन उससे पहले प्रकाश प्रियदर्शी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, एक अहम खबर लेके आ रहे हैं और उनसे हम बातचीत करके ये जानेंगे कि पावर कंपनीज को लेकर ऐसा क्या हो रहा है बाजार के अंदर या फिर राजनीतिक गलियारों के अंदर भी ऐसी कुछ क्या खबर है जिससे कि इस पूरे सेक्टर में दम आ सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अच्छा नितिन जी, एक शेयर मैं ना आपके लिए दो मेहमानों का उसमें समर्थन लेके पहले से आया हूँ, वो है टीवीएस मोटर्स। इसके आने सेल्स के नंबर, उससे पहले आज सुबह राजेश पलविया भी कह रहे थे कि इसमें खरीदें, वो कह रहे थे कि 500 की कॉल खरीदें। जय ठक्कर हमारे साथ 480 की कॉल खरीदने की राय साढ़े बारह बजे दी गए हैं। जरा आप भी अपनी राय रखिए इसमें, करना क्या है टीवीएस मोटर्स में?
देखिए इसमें थोड़ा बाउंस तो आ रहा है, रोल ओवर्स 88% के आसपास है, बट अभी ऐसा नहीं है कि कुछ ट्रेंड में चेंज है या बहुत ज़्यादा कुछ डेटा में चेंज है। जो अर्लियर ट्रेंड है वो नेगेटिव है और मैं अभी भी मान रहा हूँ कि इसके रोल ओवर्स हम बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं लेंगे। ऑटो में बहुत ज़्यादा कन्विक्शन नहीं आ रहा है क्योंकि जो ट्रेंड है वो शॉर्ट शॉर्ट ट्रेंड में चल रहा है और रोल ओवर्स भी शॉर्ट साइड हैं। आज केवल हम बाउंस बैक देख रहे हैं। नॉर्मली ये होता है कि जो भी सेक्टर के शॉर्ट रोल ओवर होते हैं वो एक्सपायरी के अगले दिन बाउंस एक दिखाता है, ऐसी टेंडेंसी देखी गई है। तो मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि थोड़ा बाउंस है इसमें, अभी एक दो दिन और देखने के बाद ही हमें कुछ बाइंग के साइड ट्रेड करना चाहिए।
हम्म। दो दिन के ठहराव के बाद पीएफसी वापस आ गया एक्शन में, साढ़े चार परसेंट की तेजी है। यही समझना अब जरूरी है कि इसमें क्या किया जाए। विश्वेश जरा पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन साढ़े चार परसेंट ऊपर है।
मेरे हिसाब से जिस हिसाब से इसमें पैराबॉलिक मूव्स आ रहे हैं और उसके बाद में कंसोलिडेशन आ रहा है, तो मैंने ये इस तरह के पैटर्न्स पास्ट में देखे हैं। इस पैराबॉलिक मूव, हाँ आपने पकड़ लिया।
एक मिनट, हाँ पैराबोलिक क्या है?
<laughs> ओके, तो पैराबॉलिक मूव्स को कैसे हिंदी में वर्णन करेंगे वो?
एक मिनट, ये साइंस बहुत पढ़ी है राकेश जी ने।
आप इशारे से।
अब साइंस पढ़ी कि इन्होंने केमिस्ट्री पढ़ी ये तो पता नहीं। राकेश जी पैराबोलिक समझाइए।
देखिए अनिल जी, मैंने साइंस वाइंस तो सब पढ़ी है, बट ये हिंदी में जो रूपांतर कुणाल जी <laughs> करेंगे ना उतना मैं अच्छा नहीं कर पाऊंगा, तो ओवर टू कुणाल जी।
अनिल जी देखिए, आपने हॉकी स्टिक देखी है?
हाँ हाँ खेली भी है।
जी।
तो अनिल जी जो हॉकी स्टिक का शेप होता है उसको पैराबोला कहते हैं ज्योमेट्री में। तो जो हॉकी स्टिक जैसा मूव होता है उसको पैराबोलिक मूव कहा जाता है। तो विश्वेश जी का शायद यही आशय है।
तो बेसिकली मैथमेटिकली अगर आप देखेंगे तो हाफ सर्कल।
ये तो राउंडिंग बॉटम हुआ ना फिर, हॉकी की स्टिक का नीचे वाला राउंडिंग बॉटम है।
हाँ नहीं नहीं तो मैं बता रहा हूँ, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा।
हाँ
इनफैक्ट अगर आप दो मिनट दे तो मैं बहुत सिंप्लीफाई कर दूंगा।
नहीं ना, आप पूरा टाइम लो, अभी तो साढ़े तीन तक शो है।
हाँ, तो हाफ सर्कल होता है।
हाँ
अब इसमें जो पैटर्न बना है वो सिंपल है, ये हर बार ऐसा करता है, मूव जाता है, फिर साइडवेज होता है और उसके बाद में वापस अपसाइड जाता है।
हम्म
तो जिस हिसाब से ये हर बार हाँ पैराबोलिक मूव करने के बाद कंसोलिडेट हो रहा है, तो what it indicates कि every time somebody is coming to short the stock, अब कहीं ना कहीं उसकी सप्लाई खत्म हो जाएगी।
हाँ हम्म
मैं प्योर साइकोलॉजी पर्सपेक्टिव समझने की कोशिश कर रहा हूं, उसकी जैसे ही सप्लाई खत्म हो जाएगी, जो बायर है वो इतना स्ट्रांग है कि on every decline he is pushing the price.
हम्म
तो उसके बाद में क्या होता है, ब्लो ऑफ रैली आती है और ब्लो ऑफ रैली के अंदर स्टॉक जो है एक दिन में आपको टेन ट्वेंटी परसेंट भी ऊपर देखने मिलता है।
अच्छा
तो जिस हिसाब से आज पीएफसी का मूव है, मेरे हिसाब से फाइनली 119 के ऊपर।
अच्छा, एक मिनट, एक मिनट, ये हॉकी स्टिक टाइप का ये मामला नीचे जहाँ से अपन खेलते हैं, हॉकी खेलते हैं, ये ऐसा है, ये ये शेप रहता है, बराबर है?
हाँ जी हाँ
तो आप ये कह रहे हैं कि इस शेप यहाँ तक आ गया है और अब यहाँ से ऊपर निकलेगा तो हॉकी स्टिक जैसे इतनी ऊपर जाती है, इतना इतना बढ़ेगा।
हाँ ऐसा ऐसा दो से तो मेरे हिसाब से 140 तक का मूव होना चाहिए। अभी 123 चल रहा है, तो अगर डेटा और मूव्स अगर आप रीड करते हो तो मेरे हिसाब से अब जब तक ये 113 के नीचे नहीं जाता है तब तक it holds up full case to move towards 140।
अच्छा हम्म अच्छा, उसकी एक रीज़न और भी है।
जी सर।
वो रीजन बताएंगे प्रकाश प्रियदर्शी, हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पावर सेक्टर को लेकर कुछ बढ़िया खबरें आ रही हैं की तैयारी में, और इनसे शायद पावर सेक्टर की जो एनपीए की समस्या है वो थोड़ी कम हो जाए। इस इन बदलावों को कुछ मंजूरी मिली है कैबिनेट की तरफ से जो लागू होने वाले हैं नए वित्त वर्ष में। तो आइए प्रकाश से जानते हैं कि क्या कुछ खबरें। प्रकाश बताइए।
जी, जैसा कि आपने बताया, कैबिनेट ने इसको मंजूर किए हैं पावर सेक्टर के रिवाइवल के लिए, खासकर थर्मल पावर प्लांट्स के लिए, जिसमें ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स का गठन हुआ था, उसने अपनी कई तरह की सिफारिशें दी थी जिसको कैबिनेट ने अप्रूव कर दी है। लेकिन अब ये लागू करने का वक्त है और ये नए वित्त वर्ष में लागू होगा, तो जाहिर तौर पे इसका पावर सेक्टर को फ़ायदा होने जा रहा है, खासकर जो स्टेट थर्मल पावर प्लांट्स हैं उसमें जो सिफारिशें की गई हैं और जो लागू होंगी नए वित्त वर्ष में, वो सबसे अहम उसमें यह है कि जिन पावर प्लांट्स के पास जो जनरेशन कंपनीज हैं उनके पास लॉन्ग टर्म पीपीए नहीं है, तो मौजूदा नियमों के तहत जिनके पास लॉन्ग टर्म पीपीए नहीं है वो जो शक्ति स्कीम है सरकार का, उसमें को लिंकेज के लिए उस प्रोसेस में वो हिस्सा नहीं ले पाते हैं। लिहाजा जो नया बदलाव किया गया है उसके तहत अगर आपके पास लॉन्ग टर्म पीपीए नहीं भी है, शॉर्ट टर्म पीपीए आपके पास है, तो आप तीन महीने से अधिकतम एक साल तक को लिंकेज की फैसिलिटी ले सकते हैं। ये एक बड़ा बदलाव किया गया है जो नए वित्त वर्ष में लागू होगा। इसके अलावा वैसे पावर प्लांट जिन, जिनके वैसे पावर प्लांट जिनके पास जो जनरेशन कंपनी जो स्टेट की हैं या केंद्र सरकार की हैं, उनके पास पीपीए नहीं है और लेकिन उनके पास पावर प्लांट्स अभी कमीशन होना बाकी है, ऐसे में उनको इस बात की इजाज़त दी गई है नए बदलाव में कि वो चाहें तो एक एग्रीगेटर का काम कर सकती हैं, वो डिस्कॉम्स को पावर सीधे बेच सकती हैं और इसके लिए वो एक्सचेंज का इस्तेमाल करें या फिर जो जो डीप जो वो है वेबसाइट है पावर मिनिस्ट्री की, उसके थ्रू जो है वो पावर परचेज बिजनेस में जा सकती हैं। तो ये सहूलियत है। इसके अलावा किसी पावर प्लांट्स के पास कितने कोल होने चाहिए, ये एक बड़ा क्राइटेरिया है जिसमें बदलाव किया गया है। इसके मुताबिक जो क्राइटेरिया है कि पावर प्लांट्स की एज कितनी है, उसके पास किस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल वो कर रहे हैं, ये क्राइटेरिया होता था। उसमें बदलाव करके ये किया गया है कि अब जो हीट रेट है उसको देखा जाएगा और पर मेगावाट के हिसाब से कितना कोल उनको देना है, कितना फ्यूल देना है, ये निर्धारित किया जाएगा। तो इसमें कुछ के नोटिफिकेशन जो है वो आ गए हैं, कुछ के नोटिफिकेशन आने हैं, कुछ जो नियम है वो एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से लागू हो जाएंगे और कुछ नियम जो है नई सरकार के गठन के बाद जून जुलाई से लागू होंगे। तो ये पावर सेक्टर के लिए बड़ी खबर है।
पावर सेक्टर के लिए अपने आप में अहम खबर है क्योंकि कोल लिंकेज को लेकर थोड़ी सफाई है, इसका बेनिफिट आपको, क्योंकि सेक्टर बड़ा है तो उससे फाइनेंस वाली कंपनियां, ग्रिड वाली कंपनियां सारी की सारी जुड़ी हुई हैं और बैंक का भी अच्छा खासा एक्सपोजर है। मेटल्स के बाद अगर कहीं सबसे ज़्यादा एक्सपोजर है तो वो पावर सेक्टर पे ही है। तो इसलिए इसको लेकर जो भी राहत आएगी वो पूरे सेक्टर को चलाती हुई दिखेगी। इसलिए आप देख पा रहे हैं सिर्फ एक पर्टिकुलर कंपनी नहीं, वैसे तो ये बात सिर्फ कोल इंडिया और एनटीपीसी तक भी सीमित हो सकती थी, लेकिन फिर भी power finance corporation, कुछ पावर ग्रिड ग्रिड वाली कंपनीज, इस सभी के सभी कंपनीज आज कहीं ना कहीं एक्टिव होती हुई दिख रही हैं। इंपॉर्टेंट है। वैसे भी इस देश में पावर को लेकर तो बहुत काम हुआ है। अब करीब आधे देश यानी कि आधी स्टेट्स जो हमारे देश की हैं वो पावर सरप्लस बढ़ती हुई दिख रही है।
हम्म।
अब पावर सरप्लस नहीं है बल्कि अब पावर सरप्लस स्टेट्स है, तो ये इंपॉर्टेंट है। बहुत शुक्रिया प्रकाश ये अहम खबर देने के लिए कि जो कैबिनेट की बैठक हुई उसमें पावर कंपनीज को लेकर कुछ राहत और दी गई है। आगे बढ़ेंगे, पावर कंपनीज की बात तो हम और भी करेंगे।
स्ट्रेटेजी बिल्कुल तैयार है एकदम हंड्रेड परसेंट।
स्ट्रेटजी तैयार है तो फिर बिगुल भी तैयार है।
बताऊँ?
स्ट्रेटजी बताने से पहले मैं नहीं नहीं मैं काम कर लेता हूँ पूरा ताकि किसी तरह की कोई भूल या गिरावट ना हो।
बताऊँ?
वो है अंतर्राष्ट्रीय बाजार और साथ
क्या बात रजत, आपका तो बड़ा ज़बरदस्त असर देखने को मिल रहा है।
हाँ
जब से आपने क्लोजिंग वाला शो शुरू किया है, डिम्पी ने भूलना बंद कर दिया, इसकी वजह?
मतलब ये तो डिम्पी को ही पता होगा, लेकिन हाँ इंटरनेशनल क्यूज पता नहीं बाजार के लिए मायने रखते हैं कि नहीं रखते हैं, मैं तो बार बार यही पूछता हूँ अनिल जी से हाँ ये
डिम्पी हाँ, लेकिन नहीं भूल रहे हैं वो बड़ी बात है। डिम्पी जी कोई खास वजह?
नहीं सर कोई खास वजह नहीं, क्योंकि आपने इतनी बार टोक दिया, ये कितनी बड़ी वजह थी मेरे लिए, यही बथेरा हो गया।
चलिए बताइए फिर। बताइए।
चल आगे बढ़ जाते हैं, हम जरा ये देख लेते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार इस समय क्या है। पहले ना यूएस का ही मार्केट दिखाएं। यस, चौंतीस अंकों के बढ़त यहाँ के फ्यूचर्स में देखने को मिल रही है। नैस्डैक का फ्यूचर्स बारह पॉइंट ऊपर है। एशिया की एक बार लगे हाथ क्लोजिंग दिखा दीजिए और यूरोप का जो कामकाज हो रहा है वो भी दिखा दीजिए, यानी कि तीनों पूरा वर्ल्ड का सिनेरियो आ जाएगा। हांगकांग के बाजार ये करीब पौने तीन सौ पॉइंट ऊपर बंद हुए। जापानीज मार्केट करीब पौने दो सौ पॉइंट ऊपर बंद हुए। शंघाई चाइनीज मार्केट करीब सौ पॉइंट ऊपर बंद हुआ। अब जरा जो बाजार चल रहे हैं यूरोप के बाजार वो कहें वो भी आधे आधे परसेंट, पौने तीन सौ पॉइंट, दो सौ छिहत्तर पॉइंट, ठीक है।
हांगकांग कितना ऊपर बंद हुआ था? पौने तीन सौ, बहुत जोरदार, बहुत जोरदार। हाँ
कैक डैक्स और फुटसी ये तीनों यूरोपियन बाजार है, इन सब में भी आधे आधे परसेंट तक की बढ़त है। सी टू यानी कि करेंसी और क्रूड ये दोनों भी दिखा दिखा दें। क्रूड के अंदर अड़सठ डॉलर है, हाँ यही एक है थोड़ी सी बात अड़सठ डॉलर का। एक बार जरा करेंसी और दिखाएं, आज सुबह मजबूत खुले, अभी भी मजबूत है और मजबूत हो रहे हैं, चौथाई परसेंट की मजबूती के साथ उनहत्तर पे सोलह पैसे, सिक्सटी नाइन सिक्सटीन पे अभी कर रहे हैं कामकाज। फैक्टर्स कुछ खास बड़े दिक्कत वाले तो दिख नहीं रहे सर।
ना ना, दिक्कत वाले क्या है, दिक्कत वाले ढूंढ भी क्यों रहे हो आप?
नहीं नहीं मैं ढूंढ ही नहीं रहा, मैं तो सिर्फ बता रहा, मैं तो ढूंढ ही नहीं रहा।
हाँ तो नहीं नहीं आप हाँ बोला अच्छे दिख रहे हैं।
अच्छे, बहुत अच्छे दिख रहे हैं।
हाँ बस ठीक है, अब ठीक है। तो जब बहुत अच्छे दिख रहे हैं तो आपके लिए Nifty या बैंक Nifty पहले?
Nifty सर,
हाँ यही फर्क है आप में रजत में।
वो बैंक Nifty पूछते हैं क्या पहले?
हाँ पहले बैंक रजत को बैंक Nifty पूछने में ज़्यादा मजा आता है हमेशा वैसे, लेकिन आज आपने Nifty पूछ के सही काम किया है, क्योंकि बैंक Nifty के मुकाबले में Nifty में एक्शन ज़्यादा है।
चलिए ठीक है।
करेक्ट। चलिए पहले Nifty दस ग्यारह हज़ार छः सौ दस, ये है इस वक्त का Nifty का लेवल। बचे हुए समय के लिए सबसे अहम लेवल है ग्यारह हज़ार छः सौ का। क्यों है? ग्यारह हज़ार छः सौ के पुट पर इक्कीस लाख शेयर हैं और कॉल्स में भी इक्कीस लाख शेयर है, मंथली और वीकली दोनों मिलाकर, तो दोनों पे है बराबरी का ओपन इंटरेस्ट।
ग्यारह छः सौ पर। और उस लिहाज से अगर आप देखेंगे तो साफ तौर पर ग्यारह छः सौ निर्णायक लेवल है, इसके नीचे आप ट्रेड करेंगे तो आपके लिए रिस्क खुलेगी थोड़ी सी नीचे जाने की। आ, ऐसा लग रहा है कि आज की जो बची हुई ट्रेडिंग रेंज है शायद बाजार उसको होल्ड करने की कोशिश करे, न दस पाँच सौ सत्तर के नीचे जाए न ग्यारह छः सौ तीस के ऊपर जाए, यानी कि ग्यारह छः सौ से पचास पचास पॉइंट मैक्सिमम जगह बनती है, उसमें भी पच्चीस पॉइंट में शायद रुक जाए।
हम्म।
तो बेहतर है कि कोई ट्रेड ना लें Nifty पर, इस वक्त आपके लिए वो ज़्यादा बेहतर होगा।
हम्म।
तो Nifty पर मेरा ये मानना है कि छोड़ देना चाहिए, ट्रेड नहीं भी लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं। पच्चीस पॉइंट के लिए लेना है तो एक अलग बात है, तो पच्चीस पॉइंट के लिए एक बार आज फ्राइडे भी है, नितिन जी भी बार बार कहते हैं ट्रेंड वाला मार्केट हो तो उसके विपरीत फ्राइडे थोड़ा सा रहता है, बहुत तेज़ी का मार्केट हो तो फ्राइडे को प्रॉफिट बुकिंग आती है, सोमवार से फिर ताल ठोकते हैं, तो वैसे ही हालात वैसे ही मामला दिख भी रहा है।
हम्म। विपरीत जाता है। हम्म।
तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं, आज कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, तो Nifty पे इंतज़ार करना है, बैंक Nifty पे भी करना है।
बैंक Nifty में देखिए, बैंक Nifty के डेटा में ऐसा है कि डेटा है ही नहीं।
अच्छा।
हाँ, हर जगह हर ओपन इंटरेस्ट दो दो तीन तीन लाख है, लेकिन एक चीज़ बैंक Nifty में बहुत साफ दिख रही है, वो मज़ेदार है और ज़ोरदार है और वो समझनी ज़रूरी है। तीस हज़ार पाँच सौ
हम्म।
बैंक Nifty इसको पार करेगा आज, इसमें मुझे संदेह है।
हम्म।
ये संदेह मैंने शुक्रवार को भी जताया था, सॉरी कल भी जताया था एक्सपायरी के दिन कि तीस पाँच सौ पार नहीं होना चाहिए। एग्जैक्टली कल तीस पाँच सौ से थोड़ा सा नीचे रह गए। आज भी मैं यही कह रहा हूँ तीस पाँच सौ नहीं पार होना चाहिए, आज भी तीस चार सौ निन्यानवे का हाई है और अभी भी मैं यही कह रहा हूँ कि तीस पाँच सौ। तो आपको एक चीज़ करनी है, आ, या तो आप तीस चार सौ पचास तीस पाँच सौ की रेंज में शॉर्ट करें और पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा दें और आपको मिलेंगे सौ से डेढ़ सौ पॉइंट शॉर्ट करने वाले को। लेकिन अभी नहीं करना है, तीस पाँच सौ के आसपास, तीस चार सौ पचास तीस पाँच सौ की रेंज में वहाँ शॉर्ट करना है। खरीदना है तो दो तरीके बता देता हूँ। तीस तीन सौ के आसपास खरीदना है आपको, तीस तीन सौ तीस दो सौ पचास की रेंज में खरीदना है, तीस दो सौ को स्टॉप लॉस लगाना है। आज सुबह भी देखिए डिम्पी, हमने एक ही स्ट्रेटेजी दी थी कि तीस दो सौ का स्टॉप लॉस लगाकर तीस दो सौ पचास तीस पाँच तीन सौ की रेंज में खरीदिए और फाइनली वहाँ से डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट वापस Nifty बढ़ा है, बैंक Nifty बढ़ा है। तो आप रेंज में आइए, वहाँ पर ज़रूर खरीदिए, मिस मत कीजिए। तो तीस तीन सौ के नीचे खरीदना है, तीस दो सौ के स्टॉप लॉस के साथ, तीस पाँच सौ के नज़दीक बेचना है, तीस पाँच सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ। एक तो ये हो गया। अब अगर तीस पाँच सौ पार कर गया तो तीस पाँच सौ पार करके अगर पाँच दस सात मिनट टिक जाए तो फिर आप काट लीजिए अपनी मंदी भी और डबल कर लीजिए तेजी।
हम्म। तो ब्लू स्काई जोन पे
और उसकी वजह यह है कि सात लाख शेयर जो कॉल ऑप्शन में तीस पाँच सौ पर हैं मंथली और वीकली मिलाकर, फिर जो इनकी शॉर्ट कवरिंग होगी ये डेढ़ सौ पॉइंट बैंक Nifty को वहाँ से बढ़ा देगी, फिर आपको तीस सात छः सौ पचास आराम से मिलेगा। लेकिन अब फ्रेश खरीदारी एकदम सेफ होकर चलनी तो मैं तीस पाँच सौ के ऊपर टिकने पे ही करूँगा, नहीं तो आज छोड़ देंगे। ये मेरा पूरा एकदम परफेक्ट डेटा के हिसाब से कैलकुलेशन है और ये कैलकुलेशन डेटा के हिसाब से एकदम बढ़िया बन रही, कहीं कोई दिक्कत वाली बात है नहीं बिल्कुल भी।
हम्म। ठीक है।
नहीं तो आमतौर पर यह रहता है कि डेटा के हिसाब से थोड़ा वो कन्फ्यूजन है, लेकिन मेरे डेटा को लेकर बिल्कुल क्लियर कट मेरा व्यू है इसमें। और भले मेरी जो क्लैरिटी है व्यू उस पर जरा नितिन जी से शास्त्रार्थ कर लिया जाए।
हम्म। नितिन जी से। हाँ बिल्कुल नितिन नितिन जी जरा बता दीजिए इसमें कैसे ठीक है ना ये सब कुछ?
देखें जी, आज जो आपने व्यू दिया कि ट्रेड नहीं करना चाहिए, इसके पीछे मैं डेटा का एक लॉजिक बताता हूँ।
हम्म।
आज का जो डेटा सुबह से बन रहा है वो बैंक Nifty का काफ़ी, Nifty का काफ़ी पॉजिटिव डेटा है और बैंक Nifty का थोड़ा नेगेटिव डेटा है। तो मेरी ये ऑब्जर्वेशन है कि जब भी बैंक Nifty का डेटा नेगेटिव होता है तो वो Nifty को थोड़ा अपनी तरफ खींचता है, यानी कि बैंक Nifty का डेटा लीडर है। तो आज बैंक Nifty का डेटा नेगेटिव है इसलिए Nifty में बहुत ज़्यादा तेज़ी नहीं आ रही है, बट Nifty का अपने आप में पॉजिटिव है, तो ये इम्बैलेंस सा हमें दिख रहा है। बट अल्टीमेट जो लीडर है बैंक Nifty, उसका डेटा नेगेटिव होने के कारण व्यू थोड़ा सा ऐसा बन रहा है कि हमें ट्रेड नहीं करना चाहिए क्योंकि दोनों का डेटा सिमिलर नहीं है। बट एक ये भी ऑब्जर्वेशन है कि जब भी बैंक Nifty का डेटा अगर पॉजिटिव होता है और Nifty का नेगेटिव होता है तो हम काफ़ी तेज़ी से तेज़ी खेलते हैं, क्योंकि ऑब्जर्वेशन ये रही है कि बैंक Nifty Nifty को ऊपर की तरफ लेकर के आता है और बैंक Nifty ही लीड करता है। तो जो आज का डेटा फॉर्मेशन है वो साइडवेज सा है, तो वो आपका परफेक्ट है कि आज हमें ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए।
हम्म
ठीक है तो साइडवेज है मार्केट आज इस पर ट्रेड ना किया जाए यही अब तक की रणनीति है। क्योंकि आज शुक्रवार का दिन है दो दिन कीजिए ना एंजॉय क्यों इतना टेंशन लेके भी जाना?
हम्म
सौदे खड़े के भी करना सोमवार को सोमवार को देखी जाएगी। आज कीजिए एंजॉय इस बीच।
हम्म इस बीच चलिए आइए जेट एयरवेज पर आ, कुछ इंटरेस्टिंग और बड़ी खबर आने वाली है।
ब्रिजेश इस बीच हमारे साथ जुड़ने वाले हैं थोड़ी देर में हमारे रिपोर्टर हैं वो आपको बताएँगे कि जेट को लेकर इस बीच अहम खबर क्या है। खैर कुछ एक और सौदे कुछ एक और ट्रेड एक बार जरा वो भी समझ लेते हैं कि आज इन सभी में क्या क्या किया जाए कैसे कैसे पोजीशंस बनती हुई दिख रही है।
इस बीच ऑटो सेल्स के आंकड़े समझ लेते हैं। पहली अप्रैल अप्रैल फुल। अरे अप्रैल फुल है ना पहली अप्रैल फुल। कुछ खास तैयारी की आपने रजत?
ऑटो नंबर्स पूरी स्टडी किए हैं सर
वो तो हर महीने आती है अप्रैल में ही थोड़ी आता है।
अप्रैल एक अप्रैल को आ रहे कोई अप्रैल
नहीं अप्रैल फूल की क्या खास तैयारी है?
साढ़े दस बजे सर एक अप्रैल फूल को लेकर एक खास शो है हमारा।
हाँ वो तो शो हमारा स्पेशल है।
अच्छा
हाँ और आप मेहमान हैं उसमें आशु मदान।
अच्छा अप्रैल फूल बनाया क्या है शो का नाम?
शो का नाम आपको अप्रैल फूल वाले दिन ही पता लगेगा।
<laughs> अप्रैल फूल बनाया अरे वाह।
अप्रैल फूल बनाया।
ये मैं बताना नहीं चाहता था लेकिन चला दिया।
हम्म हम्म हम्म। नहीं अप्रैल फूल बनाया इतना तो लिखा है सोमवार को साढ़े दस बजे लेकिन
किसने बनाया कैसे बनाया किस रूप में बनाया ये सब कुछ होगा।
ये मुझे बहुत अच्छी लग रही है। देखिए कैसा एकदम वाकई में ऐसा लग रहा है जैसे रजत हमें अप्रैल फूल बना रहे हो इस तरह की इस फीलिंग आए।
मेरा कहाँ पर आया इसमें तो मेरा कोई सीन नहीं
हम तो स्कूल स्कूल में बहुत प्लानिंग करते थे अप्रैल फूल बनाने की लोगों के।
हम्म।
अप्रैल फुल मुनाफा अरे वाह ये अच्छा है।
हम्म।
फुल की जगह फूल की जगह फुल अप्रैल फुल फुल मुनाफा।
हाँ।
तो पूरे अप्रैल आपको ढेर सारी कमाई के मौके ये ये शो भी होगा पूरे दिन भर।
हाँ। दस बजे से।
सुबह अच्छा सुबह दस बजे से हर घंटे।
हाँ। एक फूल है और एक फूल है।
हम्म हाँ।
ये फ़र्क है। हम्म, तो आप कोई खा स्पेशल तैयारी?
इसके लिए तो स्पेशल तैयारी है ही दिन भर के लिए, पर वो डिस्क्लोज तो करेंगे नहीं। आप भी अपने शो को जब बताते हैं तो कुछ डिस्क्लोज नहीं करते, हम भी नहीं करेंगे इस बार तो। पर पूरा दिन भर यहाँ पर बहुत बेहतरीन वो रहेगा शो और ये देखना होगा, आ, पर डिस्क्लोज नहीं कर सकते सर, ये तो
बहुत ही बढ़िया, वाह। चलिए ठीक है, तो जो डिस्क्लोज कर सकते हैं वो तो बताइए।
नंबर्स आ रहे हैं ना ऑटो के मार्च महीने फीके रहेंगे, पिछले दो महीने से तो कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, तो इस बार तीसरा महीना ऐसा है जहां पर वीक नंबर्स रहेंगे, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है।
मा, मार्च में, हाँ मार्च महीने के नंबर कैसे आएंगे वो तो बताओ।
देखिए हम बार बार कह रहे थे कि कमर्शियल व्हीकल्स ये एक ऐसा तबका है जहां पर बहुत कमजोर आंकड़े आते थे, लेकिन इस बार मंथ ऑन मंथ बेसिस पे देखेंगे तो कम सीवीज यानी कि कमर्शियल व्हीकल्स के आंकड़े थोड़े बेहतर रहेंगे टू व्हीलर के कंपैरेटिव। टू व्हीलर्स इसलिए भी क्योंकि जो औसतन यहाँ पर इन्वेंट्री लेवल्स है वो लगभग 60 से पैंसठ दिनों की इन्वेंट्री जो कंपनियों की हो गई और 15 से 12 से 15 परसेंट औसतन यहाँ पर हो सकता है कि गिरावट देखने को मिले सेल्स नंबर में वाई वाई बेसिस पे। अब सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको बताऊं कि आंकड़े कैसे रह सकते हैं। तो शुरुआत करना होगा मारुति सुजुकी के साथ, क्योंकि यहाँ पर सालाना आधार पर और मासिक आधार पर दोनों में ही गिरावट रहेगी आंकड़ों में। एक पॉइंट चार लाख यूनिट कंपनी बेच पाएगी, ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि वाई वाई बेसिस पे लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट की गिरावट देखने को मिलेगी सेल्स नंबर में और मारुति सुजुकी साढ़े चार परसेंट कमजोर आंकड़े पेश करेगा मासिक आधार पर। इसके अलावा एम एन एम और एस्कॉर्ट्स बहुत इंटरेस्टिंग है, यही दो stocks ऐसे हैं जो बाजार में बहुत क्लोजली ट्रैक हो रहे हैं इलेक्शन से पहले। और एम एन एम में अगर आप मासिक आधार पर देखें तो चौदह परसेंट की ग्रोथ और एस्कॉर्ट्स में लगभग पैंसठ से छियासठ परसेंट मंथली नंबर सुधर सकते हैं। मंथली नंबर्स का सुधरना ही बहुत बेहतर हो जाएगा क्योंकि लगातार मंथली सेल्स बहुत वीक रही हैं ऑटो कंपनियों की। इसके अलावा टाटा मोटर्स डिसअपॉइंट करेगा, बारह परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिलेगी सालाना आधार पर, लेकिन मंथली आंकड़ा ग्यारह परसेंट ऊपर रहेगा। और टाटा मोटर्स को ऐसे भी देखें कि इनके सीवी आंकड़े ठीक रहेंगे मासिक आधार पर, लेकिन जो कार सेल्स नंबर्स हैं वो बहुत वीक रहेंगे। अब कमर्शियल व्हीकल्स में बार बार बोल रहा हूँ कि इन stocks पे फोकस करें और यही स्टॉक फ्लेवर में इस समय टाटा मोटर्स और अशोक लेलैंड, वो इसलिए क्योंकि Tata Motors month on month basis पे बीस परसेंट का जंप सेल्स नंबर्स पे सीवी सेगमेंट में दिखाएगा और ऐसा लग रहा है कि अशोक लेलैंड लगभग सत्रह परसेंट मासिक आधार पर बढ़ोतरी दे सक, देखने को मिल सकती है, लेकिन सालाना आधार पर तो वीक ही हैं सभी नंबर्स। और रॉयल एनफील्ड के जो बिक्री आंकड़े रहेंगे वो काफ़ी कमज़ोर रहेंगे, वॉल्वो आइशर के कमज़ोर रहेंगे, लेकिन जो बेहतर बात रहेगी वो बजाज ऑटो और टीवीएस मोटर, बजाज ऑटो के बारह परसेंट का इजाफा देखने को मिलेगा वाई वाई नंबर से, और टीवीएस मोटर बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, लेकिन जो गिरावट का सिलसिला है सेल्स नंबर का वो थमता हुआ नजर आएगा ऐसा लग रहा है। सात परसेंट वाई वाई बेसिस पे गिरावट, लेकिन मंथली नंबर्स ये टीवीएस मोटर कंसिस्टेंटली बहुत बेहतर पेश कर रही है और इस बार भी लगभग एक परसेंट के आसपास के मंथली नंबर्स इजाफा ही देखने को मिलेगा।
इस बार टीवीएस को लेकर इसलिए दोनों हमारे एनालिस्ट ये कह रहे थे कि इस पर आप खरीदारी कर सकते हैं। एक तो जय ठक्कर ने एक कॉल दिलाई है 480 की, 500 की कॉल राजेश पलविया सुबह सुबह बता के गए, दोनों एक्सपर्ट्स इसलिए काफ़ी बुलिश थे।
हम्म, तो चलिए ऑटो stocks में देखते हैं पहली तारीख को किस तरह का क्या एक्शन रहता है, ये हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलिए पहली तारीख की तैयारी करके आइएगा।
पूरी हंड्रेड परसेंट पूरी।
क्या करेंगे?
मतलब आप तो हम तो रिसर्च ही कर सकते हैं, पर उससे बेहतर कोई चीज़ है नहीं। लेकिन मैं ये बता दूं सर, जो मैं अभी लिंक दे रहा हूँ उसमें मेजर जो आपको ट्रैक करना है वो एम और एस्कॉर्ट्स, ये दोनों कंपनियां इस समय रडार पर, और एक है अशोक लेलैंड।
अच्छा,
मंथली नंबर्स देखने बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि इन्वेंट्री लेवल्स पहले ही बहुत ज़्यादा हो चुके हैं इस स्पेस में। तो M N M, Escorts,
इन्वेंट्री लेवल से तो लगभग सारी कंपनियां भी इस समस्या से जूझ रही हैं।
Y N Y सभी के आंकड़े कमज़ोर हैं, मंथली नंबर्स देखने होंगे।
करेक्ट। चलिए आइए आगे बढ़े।
एक बीटीएसटी का बिगुल बजाना होगा।
बिल्कुल
यस, विश्वेश तैयार हैं एक और कॉल के लिए, बिल्कुल तैयार है।
विशेष जी, क्या बात है, जल्दी से बजाइए।
विश्वेश जी बिल्कुल बहुत जोरदार है, पक्के वाला बिगुल है।
विश्वेश जी भी तो जोरदार है।
कॉल भी जोरदार है।
अच्छा वाह, ये हुई ना बात, बताइए।
देखिए दो सेक्टर जो टर्न अराउंड दिख रहा है उसमें से एक तो हमने डिस्कस कर लिया मेटल और दूसरा है सीमेंट।
हाँ बिल्कुल है।
सीमेंट के रोल ओवर की डेटा की ऑलरेडी डिस्कशन कर सकते हैं, but I will just add you know one point. कल के दिन में ऑलमोस्ट 95-98% तक का डेटा सीमेंट में रोल ओवर हुआ था।
हम्म
और अशोक लेलैंड ले लो या ग्रासिम ले लो या फिर आप you know ACC या फिर India से Ashok Leyland more और लेस, सॉरी अशोक लेलैंड की मैं बात कर रहा हूँ, uh, मैं अल्ट्राटेक, हाँ
नहीं, अशोक लेलैंड सीमेंट में किधर है? हाँ अल्ट्राटेक।
अल्ट्राटेक
हाँ
अल्ट्राटेक ले लो आप, ग्रासिम ले लो, सबका ऑलमोस्ट
पता नहीं मेरे को ध्यान रह जाता है। मैं तो
95% से लेके सब में 93% तक का डेटा है। तो मेरे हिसाब से ये जो आफ्टर डिक्लाइन के बाद कहीं ना कहीं रोल ओवर इतना बड़ा पिकअप हुआ है, तो that indicates कि कुछ शिफ्ट हो रहा है।
हाँ सर, सर स्टॉक का नाम तो बता दो, कौन सा रिकमेंड कर रहे हो?
स्टॉक का नाम है ग्रासिम।
सारे सेक्टर के सारे स्टॉक ले लीजिए। बता। हाँ ग्रासिम, एक मिनट भाई, ग्रासिम का फ्यूचर। हाँ अब आपको जो बोलना है बोलो।
हाँ, तो ग्रासिम का फ्यूचर खरीदना है।
हाँ हाँ
855 पे हमने रिकमेंडेशन शुरू किया है।
हाँ
मेरा ऐसा मानना है कि स्टॉक लास्ट सीरीज में 840 के ऊपर जा ही नहीं पाया है और आज सीरीज के पहले दिन 840 के ऊपर चला गया है with a huge roll over data.
हम्म Hmm
That clearly indicates कि स्टॉक में जो स्पर्ट आया है वो definitely some sort of a turn around है। तो यहाँ पे स्टॉक में अगर आप खरीदारी करते हो 840 का स्टॉप लॉस रखना है।
हम्म
पहला टारगेट होगा 885 का और उसके ऊपर दूसरा टारगेट होगा 900 का।
हम्म
तो ग्रासिम पोजिशनली भी मेरे हिसाब से देखिए ये तेरह सौ रुपये से सात सौ रुपये तक गिरा है। कंपनी में कहीं फंडामेंटली मेजर जो नेगेटिविटी थी वो कहीं ना कहीं होल्ड पे लग रही है, ब्रोकरेज साइड से पॉजिटिव रिपोर्ट आ रही है। तो यहाँ से जो रुझान बन रहा है सीरीज के लिए, तो देखो इंडेक्स थका हुआ है वो पता है, लेकिन थका हुआ इसका मतलब क्या गिर जाएगा?
हम्म
मुझे नहीं लगता। मेरा ऐसा मानना है इंडेक्स साइडवेज होगा, जो सेक्टर गिरे हुए हैं उसमें चर्निंग आई, तो metal cements would be the sector, तो Grasim would be the one stock जो यहाँ से वन साइड चल सकता है।
ओके, ग्रासिम यहाँ से वन साइड चल सकता है, वन साइड नहीं,
और एक और अपडेट देना चाहता हूँ।
टू साइड चलेगा। एक मिनट रुकिए, अपडेट के पहले एक बिगुल और है, जल्दी से बजाइए।
हाँ जी,
और वो बिगुल है राकेश जी का, राकेश जी का बिगुल भी ग्रासिम पर, इसीलिए आपको बीच में रोकना पड़ा।
अच्छा।
राकेश जी बताइए।
देखिए अनिल जी, ग्रासिम काफी समय से मार्केट को अंडर परफॉर्म कर रहा है और अब ये स्टॉक बड़े पैमाने पर अप ट्रेंड के अंदर आया है। जैसे अभी विश्वेश ने बोला 840 के ऊपर नहीं निकलता था और 845 के ऊपर ये स्टॉक निकला है। और अनिल जी, मुझे, मेरे को, मेरा ऐसा मानना है कि स्टॉक को पोजिशनल रूप में ट्रेड करना चाहिए, इसको बाय एंड होल्ड करें। 821 का एक पोजिशनल स्टॉप लॉस लगाएं और पहला टारगेट यहाँ 905 का बैठता है, 905 के अराउंड यहाँ पे रिव्यू करना चाहिए। बट क्लियरली अनिल जी, ये स्टॉक बाय है और इस मार्केट में जो जो अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक एक तेजी के अंदर आ रहे हैं, मंदी सी तेजी के अंदर आ रहे हैं और मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिखा रहे हैं, उनको मिस नहीं करना चाहिए। 905 का टारगेट, 821 का स्टॉप लॉस। और अनिल जी, जब विश्वेश ने बोलना शुरू करा था तब 850, 851 का भाव था
वन बोला सर स्टॉप लॉस, एक मिनट एक मिनट, हाँ एट ट्वेंटी वन है स्टॉप लॉस, अच्छा ठीक है, हम्म हम्म ओके हम्म
स्पॉट के अंदर। तो हाँ, मैं अनिल जी स्पॉट लेवल्स दे रहा हूं यहाँ पर और लॉट साइज 750 का है, तो जिसका जितना कंफर्ट हो रिस्क के हिसाब से, जरूरी नहीं है कि लॉट में काम करें, जितना आपका रिस्क के हिसाब से कंफर्ट हो उतनी क्वांटिटी खरीदें, बट खरीदें जरूर।
अच्छा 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 ठीक है, सीमेंट जरूर खरीदें और वो भी ग्रासिम की, ठीक है।
हम्म
मतलब मेरे हिसाब से सीरीज के पहले दिन जो डेटा बनता है वो डिक्लाइन stocks में, वो तीन चार दिन तक तो मोमेंटम कंटिन्यू रहता है।
हम्म हम्म
हमने ईसीसी दिया था और ईसीसी का 1630 का टारगेट था, वो हो गया है।
हम्म बहुत ही बढ़िया, फर्स्ट क्लास।
जी एक
चलिए एक बिगुल और बजा दें जल्दी से, और ये वाला बिगुल है कुणाल जी के लिए।
हम्म
बताइए सर।
अनिल जी, खरीदारी की राय है एक और बैंकिंग स्टॉक में। अभी मैंने फेडरल बैंक पे खरीदारी की राय दी थी और दूसरा निजी बैंक जिसको खरीदना चाहिए वो है एचडीएफसी बैंक, जिसमें कि एक ब्रेकआउट आते हुए चार्ट पर नजर आ रहा है। बैंक Nifty जरूर थोड़ी सुस्त नजर आती है अगर आप इसके फ्यूचर्स को देखें, लेकिन अगर आप एचडीएफसी बैंक को देखें तो इसमें एक फ्रेश ब्रेकआउट चार्ट पर आ रहा है। मुझे लगता है कि बहुत मटीरियल है और जैसे ही बैंक Nifty में दोबारा तेजी बनेगी सारे बैंकिंग stocks वापस से तेज हो जाएंगे। एचडीएफसी बैंक को मौजूदा स्तरों पर खरीदें। यहां पर जो स्टॉप लॉस है वो तेईस सौ बारह रुपए पर 2312 पर रखना है। तेईस सौ साठ रुपए का पहला टारगेट और तेईस सौ नब्बे रुपए का दूसरा टारगेट है। तो मुझे लगता है कि एचडीएफसी बैंक जो कि हमेशा से आगे से अगुवाई करता रहा है, यही स्टॉक आगे भी परफॉर्म करेगा। मौजूदा स्तरों पर एचडीएफसी बैंक को बाय करना।
परफेक्ट, तो ये है आपके लिए खरीदारी करने की राय एचडीएफसी बैंक में। सब खरीद रहे हैं बैंक सारे।
हम्म अभी भी कुणाल जी तो अभी भी बैंक के साथ ही हैं, फेडरल बैंक, एचडीएफसी।
कुणाल जी, कुणाल जी बैंक छोड़ने को तैयार नहीं है। एक आध बैंक का इनको डायरेक्टर बना देना चाहिए, <laughs> है ना, क्या बोलते हैं। आइए इस बीच आगे बढ़ते हैं। जेट एयरवेज से जुड़ी हुई एक एक्सक्लूसिव खबर आपके पास आने की तैयारी में हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ेंगे बस कुछ ही मिनटों में। ब्रजेश हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, लेकिन वो बताएंगे उससे पहले एक बार मैं फटाफट से बैंक Nifty का उतार चढ़ाव बता दूं। लाल और हरे निशान के बीच में बार बार झूल रहा है ये, कभी ऊपर जाता है कभी नीचे आता है, बिल्कुल उसी तरह का मूव होता हुआ दिख रहा है। लेकिन एक स्टॉक जहाँ पर सुबह हमने आज के 2000 में जिसको रिकमेंड किया था और वो बढ़िया एक्शन में आया, वो अदानी एंटरप्राइजेस।
बिल्कुल।
एक बार उस पर अदानी एंटरप्राइजेस के महारथी कुणाल जी से एक बार राय ले ली जाए कि अब क्या करना है। 150 का कुणाल जी आपका टारगेट हासिल हो चुका है, अब क्या किया जाए?
उससे पहले कुणाल जी बताएं बात, हमने किस लेवल पे बात रखी थी, जरा पहले वो तो देख लीजिए।
अदानी एंटरप्राइजेस एक सौ बयालीस पचास, एक सौ तैंतालीस की रेंज में फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हैं अदानी एंटरप्राइजेस के, और यहाँ पर मुझे लगता है एक खरीदारी का मौका बन सकता है।
हाँ।
डिफेंस के लिए टाइप की भी कोई खबर आई है, वो खबर भी अच्छी है, बैंड से बाहर भी निकला है, एक खरीदारी एक शॉर्ट कवरिंग का मामला बनता है।
हम्म।
आज का लो जो है एक सौ चालीस रुपये का, इसका लगाइए आप स्टॉप लॉस, और ऊपर की तरफ एक सौ पैंतालीस रुपये पे आपके बन जाएंगे दो हज़ार। अदानी एंटरप्राइजेस एक सौ पैंतालीस रुपये के पहले टारगेट के पार निकलकर आराम से वहां पर ट्रेड कर रहा है।
कुणाल जी अब बताइए, 2000 क्या उससे तो कहीं ज़्यादा बन चुके हैं, अभी क्या करना है?
देखिए, सबसे पहले अनिल जी को बधाई डिम्पी जी, इन्होंने देखिए अडानी एंटरप्राइजेस में खरीदारी की राय देकर जो दिलेरी दिखाई उसका इनको पारितोष मिला है और मुझे लगता है कि डेढ़ सौ का जो टारगेट हमने दिया था वो हासिल हो गया है, तो अब मुझे लगता है मुनाफा बांध लेना चाहिए और उम्मीदें ना रखें क्योंकि 150 पर एक बड़ा रेजिस्टेंस है, सारे लक्ष्य हासिल हो गए हैं। अनिल जी का 2000 का भी और उसके अलावा जो उन्होंने बड़ा लक्ष्य दिया था 150 का वो भी हासिल हो गया है, तो जिनके पास जो पोजीशन है एग्जिट कर लें।
बिल्कुल सही कहा, अब हो जाना चाहिए, कंप्लीट करें, खत्म करें, आगे बढ़े।
ठीक है, तो आज का फ्लेवर हो गया पूरा।
हम्म, आगे बढ़े।
आगे बढ़े, जेट एयरवेज के साथ आगे बढ़ रहे हैं और जेट एयरवेज की कमान किसको मिलने वाली है, क्या खबर है जेट एयरवेज पे, बताने के लिए ब्रजेश मेरे सहयोगी स्टूडियोज में मेरे साथ जुड़ चुके हैं।
जेट एयरवेज।
ब्रजेश जी बताएं, जेट को लेकर अब क्या हो रहा है?
जेट को लेकर जो हमें डिटेल ये पता चल पा रही है कि एग्रीमेंट क्या किया गया है जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं यानी एतिहाद और नरेश गोयल, इन दोनों के ऊपर ये शर्त रखी गई है कि कोई अगर नया खरीदार आता है और ये कहता है कि इन दोनों को ही अपनी हिस्सेदारी दस फीसदी से नीचे लानी होगी तो इन दोनों को मानना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर समझिए, अगर कोई मान लीजिए टाटा अगर इंटरेस्ट दिखाता है इस एयरलाइन में, तो आप ये समझें कि वो करीब पचास इक्यावन परसेंट जो है करीब बैंकों से ले सकता है, और अगर दबाव बनाए नरेश गोयल को और इन दोनों को हिस्सेदारी अपनी घटानी से नीचे जानी है तो समझें करीब साठ सत्तर परसेंट तक का जो स्टेक वो ले सकता है।
हम्म।
इसी तरह से अगर कोई विदेशी एयरलाइन आती है तो केवल उनचास उनचास फीसदी ही वो ले सकती है हिस्सेदारी।
हम्म। हाँ।
तो उनचास फीसदी अगर वो बैंकों से लेती है और बाकी इन पर कंडीशन रख दे एतिहाद पे या नरेश गोयल को कि इनको आ, किसी और को बेचना पड़ेगा बाकी हिस्सेदारी और बोर्ड से इनको बाहर जाना पड़ेगा, तो इन दोनों ही जो अब तक के सबसे बड़े शेयर होल्डर थे इन दोनों को ही ये कंडीशन माननी पड़ेगी। और दूसरी जो बात है, आगे फंडिंग के लिए जो बैंकों ने जो नए खरीदार हैं उनके लिए रास्ता बनाया है कि 8,400 करोड़ रुपए का जो कर्ज है उसका एक सिग्निफिकेंट हिस्सा अगर कोई कैश में दे दे और ये रिक्वेस्ट करे बैंकों से कि वो बाकी का पैसा लंबी मियाद में चुकाना चाहते हैं तो बैंक इसके लिए भी तैयार हैं और वो उनको रास्ता देंगे।
ठीक है, खबर तो बहुत इंटरेस्टिंग है, यानी कि कुल मिला के अगर कोई बड़ा खरीदार आता है, जो कंडीशंस हैं ये फुलफिल होंगी या कितनी आसानी से हो सकती हैं। एक बार जैन साहब जरा इस पर आपका व्यू। नरेश गोयल और पहले एतिहाद दोनों ही बड़े स्टेक होल्डर्स थे। अभी बैंकों का जो नया एग्रीमेंट है उसके तहत तो ये साफ लग रहा है कि ये दोनों को ना तो नया पार्टी कोई चाहेगी और इन दोनों को कम करने के लिए कहा भी जाएगा, ये कंडीशन में भी आ जाएगा। तो ये तो रास्ता साफ होता ही दिख रहा है।
या बिल्कुल, देखिए ये इनफैक्ट काफ़ी बार मैंने इस पर्टिकुलर एपिसोड पे डिस्कशन आपके चैनल में इसी शो पे बहुत बार किया है और हर बार यही कहा हूँ कि जो भी होगा अब अच्छा ही होना है। सारे नेगेटिव्स डिस्काउंट हो चुके हैं और अगर बैंक्स इतना बड़ा स्टेप ले रहे हैं और मैनेजमेंट चेंज और पुराने प्रमोटर्स को निकाल रहे हैं तो सर्टेनली देखिए प्लान बहुत बड़ा है। ऐसा नहीं है कि वो लोग एक के आफ्टर एक प्लान बना रहे हैं, ओवरऑल प्लानिंग पहले हो चुकी है और अब ये अनाउंसमेंट्स आ रहे हैं जैसे जैसे एक एक चीज़ हो रही है। और ये भी बहुत ही अहम अनाउंसमेंट किया है कि ये लोग कोई भी रोड़े नहीं लगाए आगे आने वाले इन्वेस्टर को, क्योंकि कोई भी आएगा तो वो कहीं ना कहीं पास्ट से डरा हुआ रहेगा, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यूज जिस कंपनी में होते हैं। तो बट अब बैंक्स आई है, बहुत एग्रेसिवली आई है, तो ये दोनों बैंक्स में तो दिख ही गया एसबीआई और पीएनबी में। और ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टेप काफ़ी अच्छा है, तो जो निवेशित है वो निवेशित रहें। मुझे लगता है यहाँ से और भी ऊपर थोड़ा जा सकता है, हालांकि रेजिस्टेंसेस 300 के लगभग फेस कर सकता है ये स्टॉक, बाकी क्योंकि बाद में कौन आता है, कैसे मैनेज होती है कंपनी, वो सारी चीज़ें होगी। But overall I think it's a good hold at this time.
अगर ये जेट के लिए ठीक है तो जैन साहब फिर तो ये एसबीआई के लिए भी ठीक है, क्योंकि इस पूरे एग्रीमेंट में ये कहा गया है कि अगर कोई भी आएगा तो पहले वो बैंकों का हिस्सा लेगा, कुल मिला के पहले बैंकों के पास पैसा आ जाएगा। नरेश गोयल और एतिहाद का तो मामला अलग हो जाएगा। एसबीआई इसी खबर पे 300 से नीचे था, अभी 320 हो चुका है, इसी कंसोर्शियम को लेड भी कर रहा है। अभी इस पे आपकी राय क्या है, एसबीआई को कितना बड़ा बेनिफिट होगा?
नहीं, बिल्कुल है, देखिए बहुत बड़ा बेनिफिट है। आप ये सिर्फ जेट तक ही सीमित नहीं है ये चीज़, ये क्लियर हो गया है कि सरकार बहुत क्लियर हो गई है और बहुत एग्रेसिव हो गई है कि ये जो बैंक्स में जो इश्यूज आए हैं पास्ट में प्रोमोटर्स के जो भी इंटेंशंस की वजह से या मिसमैनेजमेंट की वजह से, तो बाद में बैंक्स आएंगी और वो टेक ओवर करेंगी और दूसरे लोगों को लाएंगी जो एफिशिएंटली मैनेज कर सकते हैं। इन टाइप के जो अब ये होने वाले हैं, ये एक पहल, और ऐसे मुझे लगता है कि और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी दूसरे कंपनीज के साथ जहाँ पे भी लेंडर्स हो रहे हैं और ऑलरेडी काफ़ी कुछ हो भी चुका है, तो ये सारी चीज़ें पॉजिटिव हो रही है। और पीएनबी और एसबीआई ये दोनों सबसे बड़े लेंडर्स हैं, कॉर्पोरेट लेंडर्स, तो मुझे लगता है इनको तो बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है। और एसबीआई देखिए जिस तरीके से आउट परफॉर्म किया है, 285, 86 के लेवल से एक साथ 320, 305 को क्रॉस नहीं कर पा रहा था और वहां से अच्छे से क्रॉस करके अब ऊपर भी है, और मुझे लगता है यहां से भी अभी और भी चाल ये देगा 350, 360 तक की।
इंटरेस्टिंग है बैंक एसबीआई का इस तरह का रोल अपनाना, और पहली बार इस तरह का एग्रेसिव दिख रहे हैं बैंक्स जो कि जेट के मामले को लेकर है। सरकार की अपनी गंभीरता सो है सो है, बट बैंकों का जो रुझान है इस बार अपने आप में काफ़ी ज़ोरदार और काफ़ी दिलचस्प हमको बनते हुए दिखा। खैर इस बीच बाजार वापस से ग्यारह हज़ार छः सौ बीस, पचास अंकों के बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा है। किसी तरह का कोई रुझान नहीं है कम से कम सेलिंग का, अगर आप मार्केट पे देख रहे हैं। एक और शेयर है जिसने आज एक नए पड़ाव में एंटर किया है, वैसे तो है कुणाल जी का शेयर। कुणाल जी, इसलिए मैं आपसे ही पूछता हूँ, 201 का भाव आ गया डीएलएफ का, साढ़े तीन परसेंट की तेजी के साथ। अभी क्या करना है, अभी नए ऑर्बिट में है, 200 वाले ऑर्बिट में है
और वो भी तब जबकि एक सौ तिरासी रुपये की इन्होंने क्यूआईपी की प्राइस रखी है।
क्यूआईपी।
तो जिन लोगों ने क्यूआईपी में पैसा लगाया है, बड़े इन्वेस्टर्स ने दस परसेंट प्रॉफिट में बैठे हैं आज, दो दिन में ही
हाँ, आज प्रॉफिट में थे और, और क्यूआईपी भी जमकर भरा, दो गुना से ज़्यादा भरा, गजब हो रहा है।
दो गुना से ज़्यादा। ये तो गजब हो गया। हम्म
सर क्या करना है डीएलएफ में, अब नए ऑर्बिट में है, क्यूआईपी सक्सेसफुली गया इनका।
है। देखिए डिम्पी, अगर आपको याद हो हम दो तीन सत्र पहले भी डीएलएफ की बात कर रहे थे और मैंने कहा था कि 203 रुपए का एक स्तर है फ्यूचर्स में और जैसे ही 203 के ऊपर ये क्लोज देगा तो यहाँ पर आपको 220 तक का एक मोमेंटम बनता हुआ दिखेगा। तो मेरी राय अभी भी वही है, 203 पर ही ट्रेड कर रहा है बिल्कुल। अगर आज 203 के ऊपर बंदी आती है तो 215 के लक्ष्य से डीएलएफ बाय करके जाना चाहिए। बहुत ही अच्छा मोमेंटम बनता हुआ चार्ट पर नजर आ रहा
ठीक है, तो 203 के ऊपर आ रहा है फ्यूचर्स, तो खैर अभी ट्रेड वहीं पे कर रहे हैं। अगर इसके ऊपर की क्लोजिंग आ जाए तो भले लेके जाइएगा डीएलएफ के फ्यूचर्स। ये शॉर्ट कवरिंग के बड़े अच्छे दावेदार हैं जो नई सीरीज के अंदर ही आपको वापस से बनते हुए दिखेंगे। एक और चीज़ है, आज सीमेंट के अंदर जो हम बाय कर रहे हैं सारे ग्रासिम, एसीसी सब पे बात तो हुई है। एक साउथ की और कंपनी है रैमको सीमेंट, जरा उसको भी विशेष देखिए आप, जब सीमेंट पे इतना देखा तो।
रैमको भी मेरे हिसाब से अच्छा ही है। इनफैक्ट लास्ट दो वीक से जो साइडवेज मूवमेंट था वो कहीं ना कहीं होल्ड हो गया है और अब अगर in a very shorter term 750 के ऊपर ट्रेड करता है तो इन that case आप 840 तक के भी टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो ये सारे stocks इंडिकेट कर रहे हैं कि लोअर लेवल से बाइंग आई है, वो साइडवेज हो गई और अभी ट्रेंड कंटिन्यू हो रहा है। तो मेरे हिसाब से more और less cement would be the flavour for the April series.
Okay, cements ये सीरीज का फ्लेवर रहेगा। हम्म बहुत बढ़िया। ओके, फ्लेवर एक और है stocks के बैन में आने का, जाने का और बने रहने का। तो देवांशी हर रोज की तरह आज भी तैयार है बैन से बेनिफिट बताने के लिए। चलिए चलते हैं बिगुल के बाद। वैसे इतिहास गवाह है कि ये बैन से बेनिफिट वाला कार्यक्रम किया करते थे रजत देवगन, और जब सीरीज की शुरुआत होती थी देवांशी कई कई दिन निकल जाते थे, रजत कुछ नहीं करते थे, न तो किसी को बैन में आने देते न बाहर जाने देते थे।
हम्म हम्म
लेकिन आपके लिए सीरीज के पहले दिन भी शेयर बैन में।
आपने कहा था कि थोड़ा सा कम काम है, लेकिन बैंड में आ गया अदानी पावर आज।
हम्म तो अदानी पावर बैन में है आज भी।
हम्म और निकलेगा नहीं, 85% के ऊपर ही है पोजीशंस, तो यहाँ पे निकलेगा नहीं ये आज भी।
हम्म
लेकिन रिलायंस पावर ये 106% की मार्केट वाइड पोजीशन है, तो ये एक स्टॉक है जो आ सकता है बैंड में। इसके साथ आईडीबीआई और वोडाफोन आइडिया, ये तीनों stocks हैं जो 100% के ऊपर मार्केट वाइड पोजीशन बन चुकी है, तो ये तीनों stocks आने की पूरी पूरी उम्मीद है।
बात है, तीनों बैन में आने वाले हैं।
जी, 100% के ऊपर है मार्केट वाइड पोजीशन।
वाह वंडरफुल। तो तीनों में एक एक बांट देते हैं। आईडीबीआई दिया है आपको, राकेश जी। ओके, वोडाफोन आइडिया आपको दिया है विश्वेश जी, और रिलायंस पावर पर राय देंगे कुणाल जी। ठीक है, पहले कौन तैयार है? फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट, हाथ खड़ा करें। जरा एक बार सब विंडो दिखा दें तो हमें पता चल जाए जिसका हाथ सबसे पहले खड़ा होगा। डेटा देख लिया एक बार छह विंडो में देखेंगे, विंडो में हाँ जरा देखिए एक मिनट। अच्छा, विश्वेश जी ने पहले हाथ खड़ा किया, विश्वेश जी बताइए।
देखिए, मेरे हिसाब से आइडिया का लास्ट फरवरी इनफैक्ट जैन से एडजस्टेड प्राइस में बोल रहा हूँ, सत्रह रुपये का लेवल नहीं टूट रहा था और हम्म। आज के दिन में स्टॉक कंसिस्टेंटली उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट अगर मैं नियर मंथ के पुट साइड का ओआई देखता हूँ तो मेरे हिसाब से हाईएस्ट पुट ओपन इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा लोअर लेवल पे है, तो यहाँ से ट्रेंड डाउन कंटिन्यू रह सकता है।
नहीं, मुझे ये बताओ, जिनकी तेजी की पोजीशन है वो क्या करें, जिनकी मंदी की पोजीशन वो क्या करें, क्योंकि कल बैन में जाने वाला है।
मेरे हिसाब से सर अगर तेज़ी की पोजीशन तो होनी नहीं चाहिए, अगर है हुआ है तो काट लेनी चाहिए।
नहीं होनी चाहिए, ठीक है, काट लिए। मंदी की रख,
मंदी की पोजीशन रुपए का फ्रेश मंदी की मैं सजेस्ट नहीं।
फ्रेश मंदी की बनानी है, चलिए हो गया आपका काम कंप्लीट। आईडीबीआई, इस, इसको तो बंसल जी से ज़्यादा कोई पहचानता नहीं। बंसल जी बताइए, तेजी और मंदी की पोजीशन जिनकी भी है बैन में जाने से पहले उन्हें क्या करना है, अगर कोई फ्रेश बनानी है तो वो भी बता दीजिए।
देखिए अनिल जी, आईडीबीआई बैंक जैसे इंटायर पीएसयू बैंकिंग में रैली बन रही है और आईडीबीआई के अंदर भी अब रैली बन रही है। मेरा ऐसा मानना है कि बैन में जा रहा है तो नई पोजीशन नहीं लेनी चाहिए, बट डेफिनेटली पैनिक नहीं करना चाहिए। जिसने ले रखा है अनिल जी, वो फोर्टी फोर रुपीज़ फिफ्टी पैसा का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करें। यहाँ पर चांसेस हैं फिफ्टी फिफ्टी वन के लेवल्स आईडीबीआई बैंक में देखने को मिल सकते हैं। नीचे में एक क्लियर बेस है, पचास इक्यावन के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो किसी ने ले रखा है तो होल्ड करें, नई खरीदारी से बचना चाहिए।
परफेक्ट है। और
Reliance power, Kunal ji से।
Reliance power, कुणाल जी है तो छोटा स्टॉक आपके हिस्से आया है, लेकिन उसे आप ऐसा मत सोचिए कि छोटा है इसका मतलब कोई ऐसी खराबी वाली बात है। बताइए क्या करना है इसमें।
अनिल जी देखिए, ये और छोटा हो गया, हो जाएगा अगर ये दस रुपए के नीचे गया। अब आप इतिहास उठाएं उन stocks का जो कि फ्यूचर में हैं और जो दस रुपए के नीचे गए हैं, दस रुपए के नीचे के जाने के बाद वो शेयर वापस आता नहीं है ऊपर और दस रुपए के नीचे ही चला जाता है। लेकिन इस काउंटर के लिए एक अच्छी बात यह है कि दस रुपए पर एक बड़ा सपोर्ट है। पिछले दिनों में वॉल्यूम बहुत अच्छा बना है, तो मेरी राय में खरीदना चाहिए आर पावर इन स्तरों पर। चौदह रुपए तक का एक मोमेंटम बनेगा। कैश मार्केट में खरीद लें, ग्यारह रुपए का शेयर है, चौदह सवा चौदह के मुझे लगता है कि लेवल्स आते हुए दिखेंगे। दस रुपए का स्टॉप लॉस है।
हम्म, तो चलिए ये आपके लिए राय। एक और स्टॉक है बैन में, अदानी पावर, उस पर क्या करना है नितिन जी? अदानी पावर जरा आप देखिए, वैसे पावर stocks में एक्शन तो भरपूर हो रहा है, अदानी पावर सीरीज के पहले ही दिन बैन में आ गए तो मतलब बैन से बैन में शिफ्ट हुआ, निकला ही नहीं बाहर, गजब है, हैं? बताइए सर।
देखिए जी, ये जो तीन चार स्टॉक, एक तो जो बैन में आया और जो तीन stocks बैन के करीब हैं, इनमें डेटा पॉजिटिव बन रहा है, मतलब कि नेगेटिव डेटा नहीं बन रहा है। अदानी पावर आज देखिए ऊपर है, वॉल्यूम्स भी करीब करीब दो पौने दो करोड़ शेयर का वॉल्यूम है और डेटा पॉजिटिव है तो इसको होल्ड करेंगे और सपोर्ट के आसपास है तो अदानी पावर में कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लग रहा है ये 52 53 की तरफ मूव करना चाहिए। तो ठीक है, एफ में पोजीशन नहीं ले सकते हैं बट कैश को कैरी करना चाहिए। इनफैक्ट आप डिलीवरी भी बाई कर सकते हैं। बट और जो एक स्टॉक डिस्कस हुआ आईडीबीआई, उसमें मुझे कल के दिन जो एक्सपायरी थी उस समय बहुत ज़्यादा बाइंग दिखी है, तो वो एक लग रहा है कि उसमें पॉजिटिव मोमेंटम बनना चाहिए, करीब करीब 53 54 की तरफ वो स्टॉक मूव कर सकता है।
ओके, तिरपन चौपन की तरफ आईडीबीआई बैंक जा सकता है, ये इंटरेस्टिंग बताया, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं खरीदारी, इस पर फोकस करिएगा। ओके, तो यहाँ तेजी की संभावनाएं पूरी पूरी बनती नजर आ रही है। भेल सीमेंस जैसे कैपिटल गुड्स वाले शेयर बहुत अच्छा एक्शन में दिखा रहे हैं। जैन साहब, सवाल आपसे है, कोई कैपिटल गुड्स शेयर पसंद है आपको?
देखिए, कहीं ना कहीं ये जो stocks चल रहे हैं, मैं कैपिटल गुड्स में अगर बेल को लूँ, अगर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है, बीएमएल है, पीएसयू stocks काफ़ी चल रहे हैं और ओवरऑल एलएनटी समहाउ काफ़ी सेफ लगता है एज अ बेट। वो इंफ्रा बेट बोल लीजिए, कैपिटल गुड्स बोल लीजिए, इवन भेल भी है, सारे ये जो भी लार्ज कैप्स है इनमें अब कहीं ना कहीं मूव आ रहा है, क्योंकि ये सारे के सारे कैचअप करेंगे, क्योंकि ये लीड नहीं किए हैं रैली में और चले भी नहीं हैं, तो हो सकता है इन सब में थोड़ी बहुत चाल आए। मुझे समहाउ सबसे ज़्यादा कन्विक्शन जो है वो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में आता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कम डाउनसाइड है, कहीं ना कहीं 85 से लेकर 87 ये एक अच्छा सपोर्ट है और ऊपर का लेवल्स मुझे लगता है 105-10, क्योंकि रिजल्ट्स भी अच्छे आए थे, सब कुछ होने के बावजूद भी इस तरीके का चल रहा है, तो मेरे हिसाब से it's a good risk reward ratio, one should play with it.
एक और शेयर है जो पिछली सीरीज में सबसे कम चर्चा में हुआ था, वो था एम एंड एम, लेकिन जैसे सीरीज शुरू हुई है सबसे ज़्यादा चर्चा में है। खैर अब सेल्स के नंबर भी सामने है, इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आज एस्कॉर्ट्स का मूव देखने के बाद लग रहा है इनके ट्रैक्टर वाला डिवीजन भी अच्छा नंबर लेके आएगा, दो ढाई परसेंट अभी ऊपर है। विश्वेश क्या किया जाए, ये सौदा जिसने आज बनाया ये ध्यान में रखते हुए जब सोमवार को उतरेंगे तो एस्कॉर्ट्स के आंकड़े भी होंगे और सेल्स के नंबर भी होंगे एम एंड एम के, क्या करें?
See I think overall volatility जो ऑटो stocks की थी उसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वॉलेटिलिटी फिलहाल तो you know Maruti दिखा रहा है। तो मेरा ऐसा मानना है वॉलेटिलिटी लोअर और जिस हिसाब से स्टॉक में साइडवेज कंसोलिडेशन है, स्टॉक शायद बहुत मेटिकुलसली परफॉर्म ना करे तो अपसाइड हो सकती है, यहाँ सिक्स सेवेंटी सेवन से सात सौ तक जा सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से you have a better choices right now to trade, तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा बाय या सेल।
ठीक है, अभी तो कोई ट्रेड नहीं है, सोमवार के सोमवार को देखेंगे, लेकिन वो बात अभी तक तो बिल्कुल ठीक चल रही है सर कि 11,600 के नीचे जाएंगे नहीं, 11,630 के ऊपर भी आने की कोई ज़्यादा गुंजाइश लगती नहीं है, तो आज ट्रेड छोड़ ही दिया जाए। पिछले 15-20 मिनट से क्या उससे थोड़ा सा ज़्यादा समय से ना ही 600 तोड़ रहा है ना ही 630 के ऊपर आ रहा है।
तो डिम्पी की भाषा में मैंने ब्रोकरेज के पैसे बचाए आपके, और तनाव नहीं आया वो अलग से, नहीं तो तनाव भी आता ना पोजीशन लेने के बाद, तो विश्वेश जी आता होगा ना तनाव तो।
हाँ सर, तनाव नहीं है वो अलग से। हाँ
जी सर।
तनाव तो आता होगा ना पोजीशन अगर आपने ले ली, ना ऊपर जाए तो तनाव, नीचे आए तो तनाव, कुछ ना हो तब भी तनाव।
तो इम्पेशंस स्टेट जो होता है, पैसे सबसे ज़्यादा वहीं टूटते हैं। मुझे बहुत अच्छे से याद है, इसके ऊपर से मैं एग्जांपल लूंगा, India bulls housing finance.
हम्म
हाँ।
हमने बात की थी लास्ट टू लास्ट वीक, मतलब एक वीक पहले, और स्टॉक था 740, और मुझे बहुत अच्छे से याद है मैंने बोला था no if no but 880, ठीक है, तो आज ऑलमोस्ट 876।
हम्म हम्म। लेकिन ये राइमिंग जमीन, no if no but eight eighty, हाँ, एट एटी, एट एटी झटपट,
झट तो बोल नहीं सकते। <laughs> तो एट, एट एटी टारगेट दिख रहा था। हाँ, एट एटी
झटपट।
नो if no but eight eighty झटपट।
झट, क्या बात है। तो इसीलिए तो आपके साथ बैठते हुए थोड़ा बहुत सीखने मिले। तो अब हुआ क्या, देखिए इंटरेस्टिंग चीज़ हुई, उसके बाद दो दिन साइडवेज हुआ स्टॉक और उसके बाद मोमेंटम पकड़ा। तो जितने हुए सबसे ज़्यादा, देखो अगर तूफान आता है तो सबसे पहले उसमें से कूदने वाले जो होते हैं ना वो चूहे होते हैं। तो ट्रेडर रिटेल साइड जो बड़ी क्वांटिटी में ले लेता है वो भाव के दो रुपये नीचे जाता है तो उसकी you know capital up down होती है।
हम्म मतलब हाँ
तो वो पहली चीज़ क्या करता है, भाव आता है तो बस निकलो, और उसके बाद जब ऊपर जाना होता है यार मैं तो नीचे मिल लिया था, अब मैं कैसे खरीदूं, मैं कैसे खरीदूं।
हम्म करेक्ट।
तो जब मोमेंटम आता है, जो आज के दिन में सीमेंस में आया है मेरे हिसाब से, तो अगर आपने नहीं खरीदा है तो खरीदिए, अगर आपके पास है तो होल्ड कीजिए। We are very vocal in saying कि 1200 से पहले स्टॉक नहीं रुकना चाहिए।
वेरी नाइस। 1200 से पहले शेयर नहीं रुकेगा और अभी भी दिन के ऊपरी स्तर पर चल रहा है।
इनफैक्ट मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, बहुत कम बार मैं बहुत ही पोलाइट और बहुत ही सटल लैंग्वेज रखता हूँ, क्योंकि लोग हमारे टोन पे से भी अपनी क्वांटिटी अप डाउन करते हैं।
हम्म
तो sometimes when we are very confident and when again and again mention that shows our confidence. उसके बावजूद भी गलत हो सकते हैं, लेकिन चांसेस कम है उसके।
ठीक है, चांसेस कम है, लेकिन सीमेंस खैर इस बीच दिन के ऊपरी स्तरों पर आके कर रहा है अभी ट्रेड और एक 1133 का भाव अभी भी है, लेकिन 1200 से पहले नहीं रुकेगा। ये कॉन्फिडेंस शुक्रवार के दिन आपको विश्वास दे रहे हैं। खैर इस बीच एक खबर भी आप नीचे देख पा रहे थे कि सेल पे 13 लाख शेयरों की एक ब्लॉक डील और लगी है।
हम्म
ये तिरपन रुपये पचास पैसे के आसपास लगी है। नितिन जी लगे आज जरा सेल का डाटा भी देख लीजिए। मेटल्स के अंदर आज मूव है, 13 लाख शेयरों की ब्लॉक डील है,
देखिए डिम्पी जी, जितने भी मेटल stocks हैं इनमें कल एक तो रोल ओवर्स हुए, उसके बाद डिलीवरी बेस काफ़ी बाइंग हुई थी। वॉल्यूम के साथ अगर आप देखें तो डिलीवरीज बहुत उठी हैं, तो ये मोमेंटम मेटल्स में मुझे लग रहा है एक दो दिन तो कम से कम कंटिन्यू रहेगा। अब जैसे सेल ऊपर 6% है, ये ऊपर 56 तक जा सकता है। अगर आप इस रेट पे ले रहे हैं तो आपका 52 का स्टॉप लॉस बनता है। इसकी कॉल ऑप्शन भी एक्टिव मिलेगी आपको 55 के आसपास की, तो वो कॉल ऑप्शन से भी आप ट्रेड कर सकते हैं। 56, 57 का टारगेट रखें। डेटा ओवरऑल पॉजिटिव साइड में।
डाटा पॉजिटिव है, 56 तक जा सकता है ब्लॉक डील। और आज का बिहेवियर ये दर्शा रहा है कि शेयर के अंदर स्ट्रेंथ तो है और आप कह रहे हैं कि डिलीवरी बेस्ड बाइंग हुई है तो ये तो और अच्छी बात है। इस शेयर के अंदर टिकाव और ठहराव आपको साफ साफ दिखता है। खैर इस बीच आज के दो, कल के 2000 का बिल्कुल बताएं सर।
इतना जोरदार क्यों?
नहीं बिल्कुल, क्योंकि शेयर भी जोरदार होना चाहिए।
नहीं नहीं, विश्वेश जी भी ऑब्जेक्शन ले रहे हैं कि हमारे तो बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं, आपका बिल्कुल इतना जोर से क्यों?
सर ये वीकेंड वाला है ना, दो दिन तक गूंजे कानों में रहे।
हाँ हाँ, ये कल के नहीं है, सोमवार के दो हज़ार है।
हाँ।
तो चलिए, एक स्टॉक है जहाँ खरीदारी करने की राय है और स्टॉक है सेंचुरी टेक्सटाइल, नौ सौ अड़तीस रुपये का।
हम्म हम्म काफ़ी दिनों बाद इसका नाम सुना है, सेंचुरी टेक्सटाइल।
हाँ, काफ़ी यस करेक्ट, नौ सौ अड़तीस, अच्छा नौ सौ चालीस हो गया, नौ सौ उनचालीस चालीस चल रहा है फ्यूचर। हाँ यही ना, ये भी स्टॉक है, इसे खरीदारी करने की राय। बहुत दिनों बाद रडार पे आया, बहुत सारे स्टॉक आज ऐसे जो बहुत दिनों बाद रडार पे आ रहे हैं।
हम्म
और मैं एक चीज़ है ना, आ, इसकी क्रेडिट थोड़ी है ना विश्वेश जी को देना चाहता हूँ, क्योंकि विश्वेश जी का एक सेंटेंस मैंने पकड़ लिया जब आप सीमेंट वो वाला रिकमेंड कर रहे थे, कौन सा
हम्म हम्म
ग्रासिम
ग्रेसिम, कि सीरीज़ के पहले दिन का एक्शन जो होता है ना तीन चार दिन तो कम से कम रहता है,
रहता है।
हम्म
और सीरीज़ के आखिरी हफ्ते में सोमवार का जो एक्शन होता है वो भी तीन चार दिन रहता है।
हम्म
तो पहले और आखिरी हफ्ते की ये जो फितरत है वो आपको पकड़ में आनी चाहिए कि इस सीरीज़ के लिए कोई सीमेंट खरीदने की कोशिश कर रहा है।
हम्म
तो अब मैं ये देख रहा हूँ कौन कौन से स्टॉक चल सकते हैं। तो पिछले आधे घंटे का मूव मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग दिखा, जो मुझे सोमवार के लिए ये कह रहा है कि ये दो हज़ार रुपये आपके बना के दे सकता है आज या सोमवार तक। तो खरीदिए इसको। स्टॉप लॉस मेरे ख्याल से नौ सौ तीस रुपये के आसपास लगाया जा सकता है और नौ सौ पचपन, नौ सौ, नौ सौ पचपन, नौ सौ पैंसठ रुपये तक के टारगेट के लिए। क्या विश्वेश जी ठीक है टारगेट या कुछ और कर देना चाहेंगे आप?
फ्यूचर का 957 55 का लेवल नोट कर लीजिए जी,
Nine fifty five fifty
सत्तावन रुपये पचपन पैसे।
okay okay.
देखिए अगर ये स्टॉक उसके ऊपर 960 पकड़िए, उसके ऊपर अगर टिक गया तो स्टॉक में बहुत लॉन्ग टर्म चार्ट पे ब्रेकआउट होगा और उस सूरत में हाँ, लेकिन क्योंकि पहला क्वेश्चन आपका था दो हज़ार रुपये के, 600 का लॉट साइज है, 957 तो ऑन इनसाइड है, ठीक है।
हम्म हम्म नौ सौ साठ के ऊपर। दो हज़ार तो नौ सौ पचपन पे बन जाएंगे और नौ सौ साठ के पार निकला तो
तो उसके बाद तो फिर आप जितने भी पैनल एक्सपर्ट है उनसे रिव्यू लीजिए, पर मेरा ऐसा मानना है उस सूरत में एटलीस्ट 1070 तक का मूव आपको।
हम्म हाँ सौ रुपये ऊपर।
हाँ जी।
अच्छा, जरा एक बार आशीष जी से पूछ लीजिए, माफ़ कीजिए नितिन जी से पूछ लिया जाए।
नितिन जी से पूछ लेते हैं।
हम्म
नितिन जी जरा सेंचुरी टेक्सटाइल का डाटा देख के तो बताएं। वैसे तो 2000 बनने के लिए चार रुपये चाहिए, लेकिन विश्वेश जी कह रहे हैं सौ रुपये मिल रहे हैं।
हम्म
देखिए जी, सेंचुरी टेक्सटाइल में एक तो रोल ओवर 94 परसेंट का है, तो 94 परसेंट काफ़ी अच्छा और हायर रोल ओवर लेंगे। और ओपन इंटरेस्ट के कंसेप्ट में अगर किसी ने लॉन्ग रोल ओवर किया तो किसी ने शॉर्ट रोल ओवर किया है। और आज देखिए ये जिस तरीके से मूव किया है तो जो शॉर्ट वाला है वो अनकंफर्टेबल होगा। तो इससे यह है कि आपको ओपनिंग मंडे को पॉजिटिव मिलेगी, क्योंकि अगर क्लोजिंग में हाईएस्ट पे एक्सपायरी हो रही है तो मंडे को ही ओपनिंग मिलेगी, तो ओपनिंग में ही आपको दो की जगह पाँच हज़ार मिल जाने चाहिए। तो मेरे हिसाब से ट्रेड बेटर है, डेटा भी पॉजिटिव है।
ठीक है, ट्रेड बेहतर है, डेटा पॉजिटिव है, लेवल्स आपको ऑलरेडी विश्वेश ने बता दिए, अपनी स्क्रीन पर आपने देख ही लिए होंगे, तो लेवल्स नोट कीजिए। और एक कल के 2000 में एक बार सेंचुरी टेक्सटाइल को भी आप नोटिस कर सकते हो।
हम्म।
Interesting Century textile भी
stop loss stop loss क्या रखना चाहिए? नौ सौ सत्ताईस ठीक है क्या? नौ सौ तीस ठीक है क्या?
देखिए स्टॉप लॉस मेरे हिसाब से कंजर्वेटिव ही रखना चाहिए, क्योंकि अगर ब्रेक डाउन आता है या प्रॉफिट बुकिंग आती है तो जल्दी निकल जाओ।
हाँ।
Nine twenty eight point twenty ये एक स्विंग है, उसके उसके नीचे अजीब
हाँ। ये इतना हज़ार रुपए के शेयर में भी पॉइंट पॉइंट क्यों लगाते हो आप?
सर मैंने ऑब्जर्व किया है कि जब ट्रेडर ट्रेड करता है और जब मजे हुए ट्रेडर होते हैं वो राउंड फिगर पे हमेशा स्टॉप लॉस करवा देते हैं।
हाँ। हाँ।
तो अगर अगर आप 930 रखें, क्योंकि क्या है, it is a very obvious thing कि आप
हाँ। अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा, ये चीज़ तो हमने सोची नहीं।
तो ऑड ऑड फिगर्स में अगर स्टॉप लॉस रखोगे तो चांसेस थोड़े कम होते हैं।
तो नौ सौ अट्ठाईस रुपये नब्बे पैसे,
नौ सौ अट्ठाईस रुपये बीस पैसे, और उसका रीज़न भी है, उसका रीज़न भी है क्योंकि देखो आज के दिन में जो फर्स्ट हाफ में एक बजे का हाई था वो nine twenty nine point fifty five था, तो मैंने उसके एक रुपये नीचे रखा है स्टॉप लॉस।
बीस पैसे। ओके, नौ सौ अट्ठाईस कर लो भाई साहब, ठीक है, ज़्यादा बढ़िया है।
जी सर,
बीस पैसे और छोड़ देते हैं, ठीक है।
परफेक्ट है।
नौ सौ अट्ठाईस टारगेट तो वही रखना है ना क्या? नौ सौ पच नौ सौ सत्तावन का टारगेट है मेरा, नौ सौ पचपन वाला वही रखो, दो रुपये बढ़ जाएगा तो उसकी क्रेडिट हम दे देंगे आपको।
नाइन फिफ्टी सेवन। हाँ,
और 960 के ऊपर निकला और बंद हुआ तो एक हज़ार सत्तर, एक हज़ार सत्तर होगा, छः सौ का लोट है तो ये बन जाएंगे आपके साठ सत्तर हज़ार रुपये, और उसकी भी क्रेडिट आप विश्वेश जी को ही दे दीजिए।
एक ऑब्जर्वेशन बोलना चाहूँगा अनिल जी, जितने भी लोग ऑप्शंस के डेटा ट्रैक करते हैं you know, और ये थोड़ा सा टेक्निकल होगा, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ।
जी सर बताइए। हम्म हम्म
आज के दिन में इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी, मतलब जो India का वॉलेटिलिटी इंडेक्स है वो 17.14 है और point five percent, point five up है पॉइंट्स में, you know, तो percentage wise it is positive और इंडेक्स ऊपर है।
हम्म
तो जो ट्रेंड कंटिन्यू है वो ये इंटरप्रिटेशन है मेरा, बहुत ही हैवी इंडेक्स ऑप्शन बाइंग हो रही है। तो एंड ऑफ द डे अगर एफ का डेटा पॉजिटिव आता है तो उस सूरत में मानता हूँ बैंक Nifty नहीं, लेकिन Nifty के ऑप्शंस में डेटा बाइंग हो रही है, लॉन्ग ऑप्शंस। दैट मीन्स कि Nifty would be first candidate to make a bigger move from current level. तो मेरे हिसाब से 10,700 जो स्विंग हाई है, you know somewhere around last August 2018, वहां तक का मूव Nifty में देखने मिल सकता है। तो बैंक Nifty शायद बैक सीट ले, बट Nifty यहाँ से वॉलेटिलिटी और ऑप्शंस के डेटा पे 100 मूव पॉइंट्स का मूव दे सकता है।
बिल्कुल
हाँ तो सही है। मैं तो आज सुबह भी यही बोला था, अब Nifty की रफ्तार धीमी पड़ेगी, बैंक
यही बात हुई थी बैंक Nifty की
बैंक Nifty.
Nifty की, माफ़ कीजिएगा, सॉरी, हाँ बैंक Nifty की पड़ेगी।
और जो, जो नितिन ने डेटा बताया कि जब जब बैंक Nifty लीड करता है तो क्यों Nifty भी फॉलो करता है, उसका रीज़न है। बैंक Nifty में क्या है, Axis bank, SBI, ICICI, Yes bank, और ये सारे Nifty के stocks हैं।
दस शेयर है।
आपको एक चीज़ और बताता हूँ, एक चीज़ और बताता हूँ, नितिन जी इस पर गौर फरमाएंगे। आ, दिन के दौरान आज बैंक Nifty में प्रीमियम लगभग ढाई नहीं ढाई नहीं, डेढ़ से दो बजे के बीच की बता रहा हूँ, प्रीमियम हो गई थी 180 पॉइंट की बैंक Nifty में।
हम्म।
और अभी बैंक Nifty में प्रीमियम देखिए तीस चार सौ पच्चीस कैश है, ठीक है, और फ्यूचर देखिए तीस पाँच सौ तीस, एक सौ पाँच पॉइंट की रहेगी, बीच में तो अभी पचासी पॉइंट रह गई थी।
जी, और पाँच सौ तीस, तीस जी, हम्म,
इसका मतलब क्या है, काफ़ी कुछ शॉर्ट कवरिंग हो गई है, प्रीमियम <laughs> कम हो रही है। जो दिन के दौरान अगर सत्तर अस्सी पॉइंट प्रीमियम घटती है तो इसका मतलब है कि खरीदने का इंटरेस्ट कम हो रहा है। नितिन जी, ये, ये का विश्लेषण करना ठीक है?
बिल्कुल सही है अनिल जी, जिस तरीके से प्रीमियम थोड़े से घटे हैं, मतलब डिफरेंस कम हुआ है, वो ये इंटरेस्ट शो कर रहा है कि थोड़ा बाइंग इंटरेस्ट यहाँ पे बहुत एग्रेसिव बाइंग इंटरेस्ट नहीं है, बाइंग इंटरेस्ट थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है।
ठीक है, बाइंग इंटरेस्ट थोड़ा बैंक Nifty पे कम होता दिख रहा है, घटता हुआ प्रीमियम इसका एक सूचक है, इसका कारक है, ये साफ साफ पता लग रहा है। खैर इस बीच सेंचुरी टेक्सटाइल के बारे में तो आपको आइडिया लगा ही है। एक दो शेयर और भी हैं, जरा जैन साहब उनसे मैं राय रखना चाहता हूँ। एक जरा भारत फोर्ज पे अपनी रिकमेंडेशन बताइए आप, आपकी राय क्या है भारत फोर्ज पे, क्योंकि इस सीरीज़ की शुरुआत इसने बड़ी ज़ोरदार की है और आज की क्लोजिंग भी अच्छी देखे जा रहा है।
अंडर परफॉर्मर रहा है, वैसे ही पूरा auto ancillary sector under performer रहा है और ये कंपनी अपने यूएस फैक्टर्स की वजह से भी थोड़ा अंडर परफॉर्मर रहा है, बट फिर भी मेरी ये राय है कि इस स्टॉक में निवेशित रहना चाहिए। कहीं ना कहीं अब ऐसा हो सकता है कि अगर ऑटो सेक्टर के बारे में जो मैं एनालिसिस सुन रहा था और ऐसा लगता है कि वहाँ पे भी अब बहुत बड़ा करेक्शन आगे आने वाला ऐसा लगता है कि नहीं है, सारी चीज़ें डिस्काउंटेड हो चुकी है और जब मार्केट परफॉर्म करेंगे तो stocks भी जनरली परफॉर्म करते हैं और जो नहीं चले हुए stocks है वहाँ पे भी धीरे धीरे बाइंग आएगी and it's a quality stock, काफ़ी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, तो मेरे हिसाब से तो इसमें बिल्कुल होल्ड किया जा सकता है।
ठीक है, एक और शेयर भी है आज मैकडॉनल्ड यूएसएल, ये भी आज अच्छा मूव देके जा रहा है, चार साढ़े चार परसेंट की तेज़ी, कई दिनों का ठहराव, थोड़े गिरावट के बाद आज इसका इंटरेस्ट काफ़ी अच्छा दिखा, बाईस रुपये की तेज़ी है। नितिन जी, ये यूनाइटेड स्पिरिट्स के जरा
हाँ मैंने सवाल पूछ लीजिए।
नहीं, मैं नितिन जी से पूछ रहा था सर सवाल,
हाँ नहीं पूछ लीजिए, मैं तो खाली इतना पूछ रहा था आपसे कि ये शुक्रवार के दिन ही ज़्यादा क्यों चलता है।
सर ये तो पता नहीं।
बट सर एनालिसिस के टर्म में एक एनालिसिस का टाइप होता है जिसको बोलते हैं सीजनैलिटी।
हम्म,
सो सीजनैलिटी ये बता, सीजनैलिटी का मतलब ये होता है कि ओके, क्यों सारे एसी वाले शेयर समर के टाइम चलते हैं, it's a seasonality.
इसका वीकली सीजन है शुक्रवार। हम्म,
क्यों सारे you know real estate stocks में around the RBI policy movement आता है। तो अगर आप लॉजिक ढूंढने जाओगे तो तो
नहीं लेकिन इसका तो सीजन कोई होता ही नहीं ना। डिम्पी जी कहते हैं बारह महीने सीजन इसका।
तो सिंपल,
पूछिए आप।
बट मेरे हिसाब से सेल्स डेफिनेटली स्पाइक होता होगा।
हाँ सर, हाँ सीज़न तो है सर, इस सीरीज़ के अंदर हम आ रहे हैं तो ये सीरीज़ चुनावों वाली है, आपको पता है ग्यारह तारीख को वोट भी पड़ रहे हैं और जीएम ब्रिवरीज के नंबर आएंगे इसी
हाँ हाँ ओके,
हम्म
हफ्ते ही, तो लिकर स्टॉक ऑटोमेटिकली थोड़े एक्टिव हो जाते हैं।
ये लॉजिक मैंने पहली बार देखा, गजब का लॉजिक है डिम्पी जी। मतलब स्टॉक रिकमेंड करने के इससे बड़ा लॉजिक मैं आज तक भी जीएम ब्रूरीज की वजह से यूनाइटेड स्पिरिट्स चलना चाहिए।
नहीं नहीं सर, चलना नहीं चाहिए, सेक्टर के अंदर मूव आता है। तो क्या जीएम ब्रूरीज, चल जैन साहब से पूछ लीजिए।
एक मिनट जैन साहब से पूछूँगा, फंडामेंटल एक्सपर्ट है। हाँ जैन साहब, ये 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 लॉजिक सही है कि जीएम ब्रूरीज के रिजल्ट की वजह से यूनाइटेड स्पिरिट्स चल जाना चाहिए?
जैन साहब ईमानदारी से बताइएगा, आपको वेटेज के हिसाब से चलना नहीं है, आपको ईमानदारी वाले रखनी है।
<laughs> देखिए जीएम ब्रूरीज एक चीज तो अच्छी है कि ये जो सीजन होता है ना, रिजल्ट का सीजन, पहले ये था कि इन्फोसिस पहल करता था, इंडसइंड बैंक करता था, मगर उसके पहले जीएम ब्रूरीज का आ जाता है, तो मुझे इसलिए तो वो इंप्रेसिव लगता है। और हर बार देखिए रिजल्ट्स अच्छे देते हैं, सस्ते वैल्यूएशन पे है। ये दोनों यूनाइटेड ब्रूरीज और यूनाइटेड स्पिरिट्स, ये तो ऐसे मार्केट कैप और ऐसे वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहे हैं, उसके सामने दूसरी कंपनियां तो एकदम मतलब 10 12 15 के पी मल्टीपल पे करते हैं। अब पता नहीं जीएम ब्रूरीज का रिजल्ट देखिए वापस से अच्छा ही आएगा, ऐसा मेरा मानना। हर बार देखता हूँ रिजल्ट अच्छा आता है फिर वहीं आ जाता है। सो लेट्स सी क्या होता है।
हम्म
बाकी यूनाइटेड स्पिरिट्स और यूनाइटेड बेवरेज दोनों अलग ही अपने 40-40 35 हजार करोड़ के मार्केट कैप पे बैठे हुए, तो लेवल ही अलग है।
हाँ।
<laughs> तो और बाकी जीएम बेवरेज क्या है, आईएमएफएल से ज़्यादा इंडियन मेड इंडियन लिकर में ज़्यादा है, और वीकेंड्स में शायद यूनाइटेड स्पिरिट्स और यूनाइटेड ब्रूरीज का काम ज़्यादा है, और वीक डेज में ही चलता बाकी आईएमआईएल वालों का।
हाँ।
तो
हम्म तो, तो आप सवाल तो पूछिए, सवाल रह गया आपका।
हाँ नितिन जी, मैं यही पूछना चाहता कि इसका डाटा कुछ इंटरेस्टिंग है, तो आज के प्रॉफिट सारे बुक करके जाने या फिर लेके जाएं?
हाँ।
नहीं नहीं डिम्पी जी, इसको लेके जाना चाहिए क्योंकि इसमें क्या है, कल के दिन में डेटा बना था।
हाँ।
कल आप देखिए करीब 35 लाख shares का वॉल्यूम था और पैंसठ परसेंट की डिलीवरी है। और इसमें जब भी कुछ सिग्निफिकेंट डिलीवरीज में होता है उसके बाद अगर उस दिन का हाई ब्रेक होता है तो स्टॉक चलता है। और हिस्टोरिकली इसमें ऐसा ब-, ब-, सिग्नल देखा गया, तो मुझे लग रहा है ये 580 590 की तरफ आना चाहिए। तो प्रॉफिट बुक नहीं करें, अगर और खरीदना है तो 540 का स्टॉप लॉस रखें या नया खरीदारी 540 का स्टॉप लॉस और 590 का टारगेट रखें।
ठीक है, आप भी कुछ कहना चाहते हैं विश्वेश?
जी मेरी ओर से एक बीटीएसटी होगा और बीटीएसटी अब जी।
तो एक मिनट रुकिए, पहले मैं बिगुल बजा दूं, भले ही दो मिनट है, बिगुल बजाइए बीटीएसटी का। अब बताएं सर आप।
हम्म
आ, पहले सिंप्लीफाई कर देता हूँ, बाय करना है मैकडॉवेल को 550 के स्टॉप लॉस से, जो टारगेट्स है वो काफ़ी बड़े हैं, 590 और 620
हाँ
एक मिनट, एक मिनट।
फाइव नाइन्टी।
मैकडोनल्ड यानी यूनाइटेड स्पिरिट्स वाकई में चार्ट्स पे आए आप इन्फ्लुएंस हो गए डिम्पी जी से?
यूनाइटेड स्टेट्स। अब मैं अब मैं क्योंकि मैंने बोल दिया है आपका वाला जो कंडीशन है वो फुलफिल हो गया।
हाँ।
अब ये मूव था, उस मूव का जो ये करेक्शन आया है, मतलब छह सौ रुपये से पाँच सौ तीस रुपये कल तक जो मूव आया था वो एग्जैक्टली वहां रुका है, जिसको गोल्डन रेशियो बोलते हैं, point six one eight of entire fall.
हम्म हम्म हम्म
अब आज के दिन में जिस हिसाब से वॉल्यूम से ब्रेकआउट हो रहा है और जो गैप हुआ है, मतलब कल का क्लोज था फ्यूचर में समवेयर अराउंड 532 और आज का ओपन है फ्यूचर में 539, तो ओपन लो सेम है।
फाइव फोर्टी
तो ये जो पूरा फॉर्मेशन है समवॉट मॉर्निंग स्टार पैटर्न होता है, मेरे हिसाब से ये स्विंग लो यहाँ पे हो गया है। अगर वेव थ्री शुरू होता है तो उस केस में मिनिमम टारगेट जो है वो प्रीवियस स्विंग आते हैं जो है 590 के आसपास।
पाँच सौ नब्बे स्टॉप लॉस
स्टॉप लॉस 550, अगर गलत हो गया तो दस रुपए दे देंगे। आज की पूरी कैंडल का 50 परसेंट बस।
पाँच सौ पचास भी किधर है? छः सात रुपये तो है खाली।
वोकहार्ट में हमने सेम ट्रेड लिया था, छह रुपए का रिस्क, देखिए वोकहार्ट क्या हो गया सर।
हम्म हम्म हम्म।
तो गलत होते हैं तो दो रुपए देने में को कोई दिक्कत,
नहीं, इसमें तो गलत हो भी नहीं पाएँगे, आप चाहें तो भी नहीं हो पाएँगे।
क्योंकि हमको आशीर्वाद है डिम्पी जी का।
सर है तो ये इवनिंग वाला प्रोडक्ट, लेकिन है ये मॉर्निंग स्टार दिखा रहा है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है।
एग्जैक्टली
ये मॉर्निंग स्टार में आपको यूनाइटेड स्पिरिट्स मिल रहा है, इवनिंग से मॉर्निंग स्टार रहता है।
नहीं, ये प्रोडक्ट इवनिंग से मॉर्निंग स्टार तक रहता है ना।
वो बात भी सही है।
और अगर विश्वेश कहें और नितिन मुरारका भी सिर्फ पूछने पर यह कहे कि नहीं आप सौदे को लेके जाइए, रख लीजिए, स्टॉप लॉस रख लीजिए, तो फिर कॉन्फिडेंस और बढ़ जाता है।
हाँ।
तो आप इस पर ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये बिल्कुल लास्ट में डिस्कवर किया हुआ शेयर है, तो आज उम्मीद तो है ये सोमवार को अच्छा दिन दिखाएगा।
जब चुनाव की तिथियों का ऐलान हुआ था तो आखिरी बार मैंने भी इस स्टॉक को रिकमेंड किया था उस वक्त।
<laughs>
ये स्टॉक रिजल्ट सीजन का स्टॉक है, ये चलेगा।
ये सीजन
मतलब मैं अगर कुछ ऐड करूं, अगर ये स्टॉक 530 नहीं तोड़ता है यहाँ से, तो उस सूरत में वर्ड टाइम लिख लीजिए, सात सौ रुपये भी देखने मिलेंगे।
कर रहे हो ना रजत भाई? 530 के नीचे नहीं गया तो सात सौ रुपये।
सात सौ रुपये भी है
हाँ, क्योंकि अगर two of three of three start हो रहा है, टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज अगेन, तो उस सूरत में मेरे हिसाब से 530 पे स्विंग होगा
वाह। हम्म। आपके अंदर के हनुमान को डिम्पी जी के जामवंत ने जगा दिया आज। <laughs> जैसे डिम्पी जी अगर नहीं बोलते मैकडोल पे इतना डिस्कस नहीं करते तो आपके कॉल थोड़ी आता था, आप मिस कर जाते डेटा इसको। तो चलिए एक बेहतरीन कॉल, छः आठ रुपए की रिस्क में अगर बढ़िया पैसा बन जाए और क्या कहने, और तीस
और चार पाँच रुपये तो सर अभी भी चला है जब से
जी
पच्चीस तीस रुपए की रिस्क में अगर कितना सात सौ पचास, कितना कह रहे हैं आप?
विश्वेश और नितिन जी बता रहे हैं।
मेरे हिसाब से, क्योंकि हाँ मतलब
छः सौ पचास।
छः सौ बीस।
590 इमीडिएट लग रहा है और उसके ऊपर अगर टिक जाता है तो उस सूरत में 680 जो प्रीवियस में।
हम्म सिक्स एटी, वाह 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 क्या बात है। छः सौ अस्सी, एक सौ तीस रुपये, क्या कहने। चलिए चर्चाओं में रहेगा शेयर, अब ये बात पक्की है।
हम्म हम्म
नितिन जी को पसंद आ गया, विश्वेश जी को पसंद आ गया, तो फिर बचे कौन है। आइए बाजार बंद होने के बाद अब क्या कुछ एक्शन है आपके लिए Zee Business पर। टीवी चैनल्स चुनने का आपके लिए आखिरी मौका। नए नियम से चैनल्स महँगे होंगे या सस्ते, ग्राहकों को कैसे मिलेगा इसका फायदा, जानिए केबल टीवी में बचत का फॉर्मूला। शाम छह बजे आज हम इसी पर बात करेंगे, जरूर देखिएगा केबल का कंफ्यूजन।
हम्म
अगर आप भी केबल रखते हैं, डीटीएच रखते हैं, आप अपने बिल को कैसे कम करें नई ट्राई गाइडलाइंस के लिहाज से, और चूंकि अब आपको चैनल चुनने का वक्त आ चुका है तो वो पूरा तरीका बताया जाएगा आपको। अब आइए रात को आठ बजे विशुद्ध राजनीतिक चर्चा आज फिर से। रामलला के दर पर प्रियंका, कांग्रेस को आई अयोध्या की याद, प्रियंका मोदी में चुनावी टक्कर, क्वेश्चन मार्क है, प्रियंका मोदी में चुनावी टक्कर, अब की बार काशी में आर पार।
हम्म
तो कांग्रेस की रामलीला, ये है आज का देश की बात का टाइटल आज रात देखिए। और संभावना ये बताई जा रही कि बनारस में प्रियंका गांधी वाड्रा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आमने सामने चुनाव लड़ सकते चुनाव लड़ इंटरेस्टिंग होगा।
चुनाव भी लड़ सकती है। टिकट मिल सकती चुनाव भी लड़ सकती है। इंटरेस्टिंग हो जाएगा।
ये तो वन साइडेड है सर मतलब।
हम्म।
क्योंकि ये
वो काफ़ी सारी मैच जो देखते हैं ना बांग्लादेश वर्सेस India और उसमें भी ओपन में।
नहीं नहीं तो चुनाव इंटरेस्टेड होने की बात की जा रही है नतीजा नहीं।
चुनाव इंटरेस्टिंग नतीजा नहीं हाँ ये ये हुई ना बात बिल्कुल।
चुनाव।
चुनाव इंटरेस्टिंग होगा।
उन, उनका जो सेकंड नेम है ना जहाँ तो वो तो उनके तो पॉलिटिक्स तो खून में है।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नहीं बिहार और उत्तर प्रदेश में अगर पैदा होकर आदमी राजनीति न सीखे समझे तो उसने वहाँ की मिट्टी को ढंग से मतलब है ना क्यों?
सही बात है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
सही है ना मृत्युंजय?
बिल्कुल सर हाँ हाँ
आनी चाहिए ये तो वहाँ की खासियत है वहाँ वहाँ के पानी में है एक्चुअली ओके वैसे राजनीति में हमारे जैन साहब भी कम दिलचस्पी नहीं रखते हैं।
हाँ पानी है।
हाँ।
जैन साहब कैसे चल रही इलेक्शन की तैयारियाँ आपकी राजस्थान में?
<laughs>
राजस्थान में अब सीट्स वो टिकट्स का तो अनाउंसमेंट हो गया, कांग्रेस ने लेट किया था, बीजेपी ने दे दिया, बीजेपी ने लास्ट वीक ही कर दिया था और कांग्रेस ने कल किया है।
हाँ।
अब देखिए बाकी है काफ़ी कंपटीशन अच्छा ही रहेगा, जिस तरीके से एमएलए के इलेक्शंस में हुआ था तो वैसे ही एमपी के इलेक्शंस भी दिखता है, बट फिर भी पलड़ा शायद बीजेपी की तरफ ज़्यादा भारी है, ऐसा ग्राउंड रियलिटी जो ग्राउंड से खबर मिल रही है उससे जो लग रहा है।
ओके। हम्म हम्म। हम्म।
जैन साहब आप भी ना एक बार चुनाव लड़ ही लो।
चलिए बढ़िया।
क्या कमी है बताइए आप?
एक ही दिक्कत है उसमें कोई सामने खड़ा ही नहीं होगा इनके।
क्या सर? <laughs> तो निर्विरोध जीत जाएँगे आप तो।
निर्विरोध निर्विरोध निर्वाचित।
ना पार्टी चाहिए ना कार्यकर्ता चाहिए आप अपने आप में समर्थन आपको बहुत।
जैन साहब जयपुर में बहुत पॉपुलर हैं आप जैन साहब के साथ घूम लो जयपुर की गलियों में लोग आपको ऑटोग्राफ मांगने आ जाएँगे। बिल्कुल मज़ाक नहीं है।
जैन साहब तो आप जयपुर कब बुला रहे हो? आज डेट अनाउंस कर ही दो लगे हाथ।
क्या क्या मैं तो बोल रहा हूँ जयपुर में एक इवेंट होना चाहिए Zee Business का।
बिल्कुल।
अनिल जी के आने के बाद से बहुत दिनों से इवेंट हुआ नहीं है, तो मैं तो एक ग्राउंड इवेंट में वैसे ही बहुत मजा आता है अनिल जी के साथ, तो एक बनता है, <laughs> जरूरी से बनता है, तब और मजा आएगा।
हाँ ये बात सही है। हम्म। हाँ लेकिन जहाँ से राजनीति नहीं नहीं बिल्कुल जहाँ से लेकिन राजनीति पूरी चलती है वो है दिल्ली।
And thank you so much, thank you so much sir,
दिल्ली।
और दिल्ली की राजनीति के बारे में कुणाल जी भी शायद कुछ कहना चाहते हैं। कुणाल जी बताइए।
अनिल जी, मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, जैन साहब की भी हसरत है चुनाव लड़ने की, तो इसका एक समाधान मेरे पास है। सारे एनालिस्ट मिलकर एक यूनियन बना लेते हैं, उसके अध्यक्ष पद के चुनाव में लड़ सकते हैं जैन साहब।
हम्म। हम्म।
बाज़ार पार्टी शेयर पार्टी।
चलिए राजनीति का माहौल है कुछ हल्की फुल्की बातें होनी चाहिए वीकेंड पर लेकिन इसमें इस बात में कोई डाउट नहीं कि जैन साहब पॉपुलर बहुत है ये बात पक्की है।
हम्म।
लेकिन जैन साहब के साथ साथ आप सब भी कम पॉपुलर नहीं है बहुत पॉपुलर।
thank you, thank you so much.
बिल्कुल बिल्कुल तो आप सबको भी बहुत बहुत बधाई। उम्मीद करते हैं कि लोकतंत्र का महापर्व ये चुनावी दंगल जो है इसमें आप अपनी ज़िम्मेदारी को पूरी तरह से निभाएँगे वोट ज़रूर करेंगे।
हाँ।
ये ना कहेंगे गर्मी की छुट्टियाँ यार बच्चों के एग्ज़ाम हो गए यहाँ चले गए वहाँ चले गए ये सब
हाँ।
बिल्कुल।
कैंसिल। इलेक्शन के दिन सिर्फ और सिर्फ वोटिंग करनी ये ध्यान रखिए। छुट्टी नहीं है
वोटिंग
हाँ छुट्टी नहीं है।
वोटिंग का दिन हाँ। हाँ, लोग समझते छुट्टी है। छुट्टी नहीं है। उनतीस तारीख को मुंबई में है।
उन्हें तो मुंबई में हाँ उनतीस।
बाजार बंद है। उनतीस मंडे है बाजार बंद है।
मंडे है मंडे है।
सैटरडे संडे मंडे लंबा वीकेंड ना बना ले।
<laughs>
और ये ना सोचे कि ट्यूसडे ऑफिस आएंगे तो वेडनेसडे को फिर एक मई की छुट्टी है मजदूर दिवस की।
मजदूर दिवस की।
हाँ लेबर डे है भाई।
हाँ लेबर डे है।
हाँ बिल्कुल है सर।
हाँ मई दिवस हाँ महाराष्ट्र दिवस भी है।
हम्म, महाराष्ट्र दिवस भी है।
महाराष्ट्र डे भी है हाँ।
तो इसलिए छुट्टी उट्टी का मूड बिल्कुल मैं ध्यान
ये सर लेकिन आपने अच्छा याद दिला दिया पाँच दिन लगातार छुट्टी हो जाएगी।
लगातार नहीं एक दिन बीच में लेनी पड़ती है।
हाँ एक दिन लेके बस पाँच
हाँ हाँ ए, ए, इसमें एक चीज है जो मुंबई से बाहर लोग हैं उन्हें
और इसी छुट्टी में आज
हाँ।
इसका फायदा लेना चाहिए।
हाँ।
लेकिन वो मुंबई के बाहर अगर किसी के इलेक्शन लेकिन वो तो कैसे होंगे? जिन इलेक्शन के जो जिनके जहाँ इलेक्शन है उसी दिन छुट्टी होती होगी।
हाँ।
वही छुट्टी होती है और सर उसी दिन वर्ल्ड कास्ट करने के लिए वहाँ जाते हैं।
हाँ तो फिर ठीक है। तो मुंबई कर कृपया करके ये ना सोचे कि तीन दिन की छुट्टी हम कैसे वेस्ट हो रहे हैं।
हम्म।
पाँच साल में एक ही बार आता है चुनाव मिस नहीं करना है वोट डालना है जरूर डालना है
हाँ बिल्कुल।
हाँ।
पक्के से डालना है। ओके?
हाँ और बंसल जी आज ये छुट्टियाँ सरकारी हैं। देनी नहीं पड़ेंगी छुट्टियाँ सरकारी है। जो है आज सुबह सुबह आपसे छुट्टी से थोड़ी सी बात हो गई थी ये छुट्टी सरकारी है।
बंसल जी की बात दिल पे लग गई कोई बात नहीं। लेकिन मैंने भी दिमाग में रख ली है कि डिम्पी जी छुट्टी कितनी ले रहे हैं। <laughs> चलिए आइए चलिए विदा लेने का वक्त है। Have a nice weekend आप सबको बहुत बहुत बधाई। एंजॉय कीजिए और सोमवार को फिर से तरोताजा होकर हमारे साथ जुड़िएगा। तब तक मृत्युंजय चमकने के लिए तैयार है सोने के साथ। अच्छा बाय the way Mrityunjay एक मिनट मृत्युंजय बंसल जी बंसल जी बंसल जी कहाँ गए?
हाँ।
बंसल जी अरे शो कैसा रहा आपका? साढ़े ग्यारह से बारह बजे मैं देख नहीं पाया।
अनिल जी बहुत बढ़िया शो रहा साढ़े ग्यारह से बारह का मतलब कि आज तक का मेरा तो एक one of the bestest show रहा वो साढ़े ग्यारह से बारह वाला।
क्या बात कर अच्छा अरे वाह
हाँ उनका मैसेज भी आया था राकेश जी का कि बहुत बेहतरीन शो था आज का उनको बड़ा मज़ा आया।
वाह वाह हैं? आज बंसल जी हमारे कमोडिटी शो में बैठे थे।
हाँ।
अरे पूछिए मत क्या क्या नहीं कर लेते हैं। बिल्कुल लोग ट्विटर पे मैंने तो ट्विटर पे देखा तो मुझे याद आया अरे हाँ बंसल जी तो बैठने वाले थे।
गोल्ड पे।
लोग बोले बंसल जी तो ऑलराउंडर है सब काम कर लेते हैं एकदम।
उन्होंने एक चार्ट निकाला है Emotional chart pattern.
हाँ। Emotional
हाँ बोले उसके आधार पे गोल्ड में गिरावट आएगी।
हाँ गोल्ड में गिरावट है वो तो तय है।
इमोशनल चार्ट पैटर्न बंसल जी का पैटर्न।
अच्छा आपको भी लग रही है?
गोल्ड मुझे बेरिश लग रहा है यहाँ से मेरे मेरे हिसाब से डॉलर टर्म में तीस से चालीस डॉलर नीचे आ सकता है।
कितना? बंसल जी आप भी इतना ही बता रहे हैं कितना बता रहे हैं?
देखिए अनिल जी मेरा तो मानना है कि एक इसमें पैटर्न बना है Anil ji emotional topping pattern बना है 1325 डॉलर टॉप है डॉलर टर्म्स में और बत्तीस हजार दो सौ तीस दो सौ से लेकर बत्तीस हजार तीन सौ रुपए टर्म्स में टॉप है अनिल जी।
हाँ।
और मुझे तो लगता है कि अब गोल्ड से भी पैसा निकलेगा और नीचे में इमीडिएटली शॉर्ट टर्म में एटलीस्ट पचास डॉलर का डिक्लाइन मुझे नियर टर्म में लगता है।
अच्छा जैन साहब आप भी बताइए आपको तो सब पता है कमोडिटी आप भी ट्रैक करते हैं। एक बार हम मृत्युंजय आपके ही काम कर रहे हैं।
हाँ
हाँ, आप ही का शो चल रहा है हमारा इक्विटी वाला खत्म हो गया भाई या इन इनके इसमें गिना जाए।
हाँ
हाँ जैन साहब बताइए।
हमारे खाते में गिना जाए।
हाँ जैन साहब बताइए।
<laughs> देखिए, मुझे तेजी तो नहीं लगती अनिल जी। इनफैक्ट बहुत सही कहें कि कहीं ना कहीं एक ऐसा लगता है कि टॉप बन गया एक रिसेंट टॉप और कहीं ना कहीं करेक्शन ही आना चाहिए। जिस तरीके से ट्वीट्स आ रहे हैं, अगर आप ट्रंप साहब का ट्वीट्स देखें या जो भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, जो जनरली जो जियोपॉलिटिकल टेंशन की वजह से एक जो रिस्क प्रीमियम जनरली मिलता था इसको, एक सेफ हेवन वाला प्रीमियम जो गोल्ड को मिलता था, वो मुझे लगता है कि अब कम होगा और कहीं ना कहीं क्रूड ऑयल में भी ऐसा लगता है कि उछाल बहुत नहीं आएगा।
हम्म।
तो जो ब्लैक गोल्ड और एक्चुअल गोल्ड है दोनों में भी कोरिलेशन होता है। फिर आप गोल्ड सिल्वर के भी रेशियोज देखें तो काफ़ी गोल्ड ऑलरेडी काफ़ी महंगा लगता है।
ऑयल
तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत अब कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस है और नीचे ही आना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
अच्छा, ब्लैक गोल्ड मतलब कच्चा तेल,
कच्चा तेल।
ब्लैक गोल्ड
हाँ वही हुआ ना?
जी जी।
अच्छा ओके, तो चलिए गोल्ड में है हम सब लोग मंदी में, और मृत्युंजय के चेहरे की चमक लौटने में थोड़ा लगेगा वक्त।
नहीं नहीं, उस समय जब हो रही थी साढ़े चार एक्सपर्ट थे हमारे साथ, तो तीन एक्सपर्ट तेजी में थे, सिर्फ राकेश जी कह रहे थे कि गिरावट आएगी।
हम्म हाँ दस करोड़ कम आएगा।
<laughs> बस
इन, ती, इन तीनों एक्सपर्ट के साथ मेरी हार्दिक सहानुभूति है, क्योंकि सही तो राकेश जी पड़ेगी, ये बात पक्की है।
<laughs>
चलिए देखते हैं।
नहीं, लेकिन राकेश जी के लिए थोड़ी चिंता की बात इसलिए भी है कि आज जब हमने साढ़े ग्यारह बजे शो किया उसके बाद से गोल्ड का मार्केट डेढ़ सौ रुपये बढ़ चुका है, बढ़ चुका है, रिकवरी आ चुकी है गोल्ड में।
हाँ। बढ़ चुका है, ये तो ऊपर में बेचने का मौका है राकेश जी। चलिए तभी इतनी।